नमस्कार साथियों, मैं मनीष मेवाल आप सभी का आज की क्लास में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी शानदार, जबरदस्त और जिंदाबाद होंगे और आप सभी की कक्षा 11 की जो तैयारियां हैं वो बिल्कुल धमाकेदार चल रही होंगी। और इन्हीं धमाकेदार तैयारियों को और भी धांसू बनाने के लिए आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कक्षा 11 की अर्थशास्त्र, और अर्थशास्त्र में पढ़ रहे हैं भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास की किताब का अध्याय 6 ग्रामीण विकास, और आज है उसका One Shot. बच्चों 2023-24 की एनसीईआरटी के हिसाब से देखें तो ये चैप्टर 5 है, अध्याय 5 है। अध्याय के नंबरों पे ना जाए, कंटेंट बिल्कुल नया है, फ्रेश है, बिल्कुल बढ़िया है, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद वाला कंटेंट है आप लोगों के लिए। और इसलिए मैं कहता हूं कि अभी भी आप लोग पढ़ करके पूरे में से पूरे मार्क्स ला सकते हैं। इसीलिए अपन ने चला रखी है One Shot की सीरीज, और One Shot की सीरीज में आज अपन लोग पढ़ रहे हैं अध्याय 6 ग्रामीण विकास, रूरल डेवलपमेंट की चर्चा अपन लोग कर रहे हैं। और अगर आप अपने ज्ञान को बढ़ाना चाहते हैं, अपने आप को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए कोर्सेज है कक्षा 11 अर्थशास्त्र, राजनीति विज्ञान, भूगोल, ये तीनों कोर्सेज हैं। आपका जो जो सब्जेक्ट हो आप उनके कोर्सेज ले सकते हैं। सभी कोर्सेज में आपको बेहतर सुविधाएं मिलेंगी, जैसे कि डाउट सॉल्विंग ग्रुप मिलेगा, हैंड रिटन नोट्स आपको मिलेंगे, हर क्लासेस की पीडीएफ वीडियोज आप लोगों को मिलेंगी, ऐसी और ऑब्जेक्टिव टेस्ट होंगे, और भी ऐसी बहुत सारी सुविधाएं आप लोगों के लिए होंगी। तो इसलिए अगर आप ये सुविधाएं लेना चाहते हैं, कोर्स लेना चाहते हैं, तो इन दो नंबर पर कॉल करें और टीम को बोले सर मैम हमारा कोर्स स्टार्ट कर दीजिए। सिर्फ और सिर्फ नाम मात्र फीस में आपका कोर्स शुरू हो जाएगा। कोर्स आपको मिलेगा Learn And Share की जो arts, learn and share arts की जो एप्लीकेशन है उस पर, जिसका Link मैंने डिस्क्रिप्शन में डलवा रखा है, आप वहां से उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और टेलीग्राम चैनल का भी Link है, प्लीज उसको भी साथ में ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि सारी जो सूचना है, सारी जो जानकारी है वो कहां पर आती है, टेलीग्राम चैनल पर ही आती है। तो चलिए अपन शुरू करते हैं हमारे आज के One Shot को। और One Shot की जो शुरुआत होती है वो कहां से होती है बच्चों, परिचय से होती है, इंट्रोडक्शन से होती है। देखिए हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं ग्रामीण विकास। ग्रामीण विकास, विकास का अर्थ है प्रगति होना, सुधार होना, मतलब कुछ बेहतर होना, वही डेवलपमेंट है, वही विकास है। ग्रामीण मतलब गांव, मतलब सीधी सी बात है जो गांव की स्थिति है, गांव का विकास होना चाहिए, गांव का डेवलपमेंट होना चाहिए। गांव के विकास का अर्थ यहां पर क्या होगा, मतलब वहां पर बेहतर सड़कें बने, वहां पर अच्छी अस्पतालें हों, वहां पर अच्छी, अ, शिक्षा व्यवस्था हो, वहां पर जो मूलभूत आवश्यकताएं सुविधा हैं वो हर व्यक्ति को मिलनी चाहिए, बेहतर से बेहतर वहां पर सारे काम हो, यही ग्रामीण विकास है। और हमें याद रखना चाहिए, हम बापू के देश में रहते हैं, जो बापू कहते थे कि भारत की जो आत्मा है वो गांव है, इसलिए गांव का विकास बड़ा जरूरी है। और गांव के विकास के बिना हम देश के विकास की प्रगति, हम देश के विकास की कल्पना नहीं कर सकते, इसलिए गांव का विकास होना जरूरी है। और बड़ी खुशी हो रही है मुझे इस बात को बताते हुए कि मैं क्लास 11th के बच्चों को ग्रामीण विकास का चैप्टर पढ़ा रहा हूं, इसलिए आप भी समय मिले आपको भी तो आप गांव में जाया कीजिए, गांव का एक अलग ही आनंद होता है, पर वो आनंद के साथ साथ वहाँ का विकास होना भी जरूरी है। क्योंकि हम लोग ये देखते हैं, आज भी हम कभी किसी गांव में जाते हैं तो वहाँ की सड़कें टूटी फूटी रहती हैं। आज भी हम देखते हैं कि जो गांव की महिलाएं होती हैं, हमारी माताएं बहनें होती हैं, वो दूर दूर से पानी लेकर के आती हैं। आज भी हम लोग देखते हैं कि गांव में एक छोटा सा प्राइमरी हेल्थ सेंटर भी नहीं होता, तो छोटी सी बीमारी होने के लिए भी <laughs> उनको बड़े दूर से इलाज लेकर के आना पड़ता है। तो ये जो समस्या है, इन सारी समस्याओं का समाधान होना कहीं ना कहीं मेरी नज़र में ग्रामीण विकास होगा, रूरल डेवलपमेंट होगा। तो आइए जानते हैं इस ग्रामीण विकास को क्या है क्या नहीं है, ये सारी कहानी। हमारे अधिकतर निर्धन देशवासी ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं और वहां उन्हें जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं भी सुलभ नहीं हो पाती। तो अगर हम देखेंगे ना कि हमारे देश के जो अधिकतर गरीब लोग हैं वो कहां पर रह रहे हैं, ग्रामीण क्षेत्र में रह रहे हैं, और उन्हें जीवन की मूलभूत जो आवश्यकता है, मूलभूत आवश्यकताओं का मतलब क्या होता है, जो बेसिक नीड्स है। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं ना कि रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य सबको मिले एक समान। तो ये जो पांचों है ये क्या है, मूलभूत आवश्यकता है। तो वहां के लोगों को ये मूलभूत आवश्यकता भी नहीं मिल पाती। आसपास के चार पांच गांव में तो कोई एक ठीक ठाक सा स्कूल होता है, एक हॉस्पिटल सा होता है, हॉस्पिटल तो पूरे जिले स्तर पे एक बढ़िया सा होता है जो कि उस जिले के बड़े से शहर में होगा। तो अच्छी शिक्षा व्यवस्था नहीं है, <clears throat> अच्छी स्वास्थ्य व्यवस्था नहीं है, तो उनको वो मूलभूत आवश्यकताएं भी नहीं मिल पा रही है। आज भी भारत की दो तिहाई जनसंख्या कृषि पर आश्रित है। तो आज भी हमारे भारत में दो तिहाई जो जनता है वो किस पर आश्रित है, कृषि पर आश्रित है, मतलब कृषि पर, एग्रीकल्चर पर निर्भर है, जिसकी उत्पादकता अभी भी इतनी ही है, उससे सबका निर्वाह भी नहीं हो पाता। तो उनकी उत्पादकता, उनके जो प्रोडक्शन करने की क्षमता है वो अभी भी इतनी है जिससे कि सबका निर्वाह, मतलब सबका काम नहीं चल सकता। इसी कारण से देश की एक चौथाई जनता अभी भी घोर निर्धनता में रहती है और यहाँ पर एग्रीकल्चर में इतने होने के बावजूद भी उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं हो रही, उतना प्रोडक्शन नहीं हो रहा है। तो कहीं ना कहीं यही कारण है कि एक चौथाई जो जनता आज भी भारत की है वो किस में है, घोर निर्धनता में है। मैं बता दूं आपको 20 से 22% तक की जनसंख्या आज बीपीएल लाइन के नीचे है, बिलो पॉवर्टी लाइन के नीचे है, गरीबी रेखा से नीचे है, मतलब गरीबी में है। यदि हम भारत की वास्तविक उन्नति चाहते हैं तो हमें विकसित ग्रामीण भारत का निर्माण करना होगा। तो अगर हम भारत की वास्तविक उन्नति चाहते हैं, हम चाहते हैं कि भारत फिर से विश्व गुरु बने, हम चाहते हैं कि भारत दुनिया की सबसे बड़ी ताकत महाशक्ति बने, हम चाहते हैं कि भारत दुनिया का सबसे विकसित देश बने, तो उसके लिए सबसे पहले जरूरी क्या है कि हम विकसित ग्रामीण भारत बनाएं। मतलब हर गांव विकसित होना चाहिए और कम से कम इतना तो विकसित होना ही चाहिए कि वहां पर हर व्यक्ति के पास रोटी कपड़ा मकान हो, हर व्यक्ति को वहां पर शिक्षा अच्छे से अच्छी मिल सके, हर व्यक्ति को अच्छे से अच्छा स्वास्थ्य मिल सके। किसी बेटी को, किसी बच्चे की इसलिए शिक्षा वंचित नहीं होनी चाहिए कि साहब हमारे गांव में स्कूल नहीं था इसलिए नहीं पढ़ पाए, हमारे यहाँ पे कॉलेज नहीं था इसलिए नहीं पढ़ पाए। तो कोई इस कारणों से कारण वंचित नहीं रहना चाहिए। कोई इसलिए नहीं मर जाए कि साहब हमारे पास में हॉस्पिटल नहीं था इसलिए हमारे इस परिवार सदस्य ने जान गंवा दी, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो पहले मूलभूत आवश्यकता है, मूलभूत जरूरतें गाँवों तक पहुंचाया जाए, हर घर में पानी पहुंचाया जाए, <coughs> जो मूलभूत समस्या है उनको दूर करके मूलभूत आवश्यकताएं पूरी हो, हर व्यक्ति को रोजगार मिले।
आप ये चीज देखिएगा, आज शहरों में जितने भी लोग हैं ना, उनमें से अधिकतर लोग वो हैं जो गांवों से उनका रिश्ता जुड़ा हुआ है। वो गांवों से शहरों में आए, क्यों आए हैं? रोजगार के कारण आए। तो सरकारों को सबसे पहले तो व्यवस्था ये करनी चाहिए <coughs> कि वहां पे कोई उद्योग खुलाए, वहां पे लोगों को रोजगार दे, जिससे कि व्यक्ति पैसा भी कमा सके और परिवार के भी साथ रह सके, क्योंकि पैसे का भी मजा तभी आता है जब परिवार साथ होता है। अब आ जाते हैं सबसे बड़ा सवाल, ग्रामीण विकास है क्या? क्योंकि हम जिस ग्रामीण विकास की बात कर रहे हैं, हम कहते हैं रूरल डेवलपमेंट होना चाहिए, ग्रामीण विकसित भारत की अपन ने चर्चा करी, तो दिमाग में सवाल तो आता है ना कि ग्रामीण विकास है क्या, किस चीज को हम ग्रामीण विकास कहेंगे, क्या हो जाएगा तब हम कह देंगे कि हाँ साहब ग्रामीण विकास हो चुका है। तो देखते हैं, ग्रामीण विकास एक व्यापक शब्द है। यह मूलतः ग्रामीण अर्थव्यवस्था के उन घटकों के विकास पर ध्यान केंद्रित करने पर बल देता है जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था के सर्वांगीण विकास में पिछड़ गए हैं। देखिए, अब ग्रामीण विकास एक व्यापक शब्द है, ग्रामीण विकास एक व्यापक शब्द है। देखिए, मैं एक बात आपको बता दूं, विकास ही एक व्यापक शब्द है। <coughs> व्यापक शब्द का मतलब है कि उसका अर्थ बहुत कुछ हो सकता है, और विकास एक ऐसी प्रक्रिया है बच्चों जो हमेशा चलती रहेगी, चलती रहेगी। जैसे आज एक उदाहरण के तौर पर, आज मैं ये नहीं कह सकता कि साहब मैं सबसे बेस्ट हूं, नहीं कह सकता, और सीखूंगा और बेहतर हो जाऊंगा, और सीखूंगा और बेहतर हो जाऊंगा, तो हम सीखते सीखते जाएंगे, मतलब मेरा और विकास होता जाएगा। तो हम ये तो नहीं कह सकते ना ये हमारी लास्ट स्टेज है, दैट्स डेवलपमेंट कंप्लीट, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो विकास खुद एक ऐसा शब्द, एक ऐसी प्रक्रिया है जो चलती रहती है, जिसमें बहुत कुछ अर्थ हो सकता है, बहुत कुछ जो मुद्दे हैं, बहुत कुछ जो बातें हैं वो हो सकती है। तो इसीलिए जो ग्रामीण विकास भी है तो वो भी व्यापक शब्द है, उसमें बहुत कुछ आ सकता है। मूलतः ग्रामीण अर्थव्यवस्था के उन घटकों के विकास पर ध्यान केंद्रित करने पर है, पर फिर भी हमारे अध्याय में ग्रामीण विकास पे <coughs> उन बातों पर चर्चा करने के लिए जोर दिया गया है, ऐसे मुद्दों पर चर्चा करने के लिए जोर दिया गया है कि साहब जिनका गांवों में विकास होना चाहिए था, जिन घटकों का, जिन मुद्दों का विकास होना चाहिए था, वो पिछड़ चुके हैं, उनका विकास हो, वही ग्रामीण विकास है। <coughs> भारत के विकास के लिए जिन क्षेत्रों में नई और सार्थक पहल करने की आवश्यकता बनी हुई है वे इस प्रकार है। तो भारत के विकास के लिए जिन क्षेत्रों में नई और सार्थक पहल, मतलब एक नई शुरुआत करने की जो आवश्यकता बनी हुई है वो इस प्रकार से है। कौन-कौन से हैं? सबसे पहले मानव संसाधनों का विकास, जिसमें निम्नलिखित सम्मिलित है। देखिए <coughs> भारत के विकास के लिए ये काम हो रहे हैं, जिसमें सबसे पहला जो है वो क्या है? मानव संसाधनों का विकास। ये गांव में भी यही बात होगी, मानव संसाधन का विकास हो। और मानव संसाधन का विकास कैसे होता है? हम मानव पूंजी वाले चैप्टर में पढ़ करके आ चुके हैं कि मानव संसाधन कैसे बनता है, शिक्षा से, स्वास्थ्य से, प्रशिक्षण से, इन सबसे। तो मानव संसाधन का विकास होना चाहिए, जिसमें क्या क्या है? साक्षरता, ठीक है, लिटरेसी रेट होनी चाहिए, विशेषकर नारी साक्षरता, मतलब खास करके जो महिला है वो पढ़े, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब एक महिला पढ़ती है तो पूरा परिवार पढ़ता है बच्चों, ठीक है। अगर माँ पढ़ी होगी, माँ पढ़ी लिखी होगी तो वो अपने बच्चों को भी पढ़ाएगी, फिर वो बच्चे हैं जो आगे जनरेशन जो है वो आगे तक उस एजुकेशन को लेकर के जाएंगे। तो माँ का, नारी का शिक्षित होना बड़ा आवश्यक है। इसके साथ साथ इसलिए भी नारी के लिए शिक्षा आवश्यक है, आवश्यक है कि वो अपने ऊपर हो रहे अत्याचारों के खिलाफ लड़ सके, अपने साथ हो रहे भेदभाव के खिलाफ आवाज उठा सके।
और कौशल का विकास हो, तो साक्षरता मतलब एजुकेशन हो, इसके साथ साथ कौशल का भी विकास हो, टैलेंट का भी डेवलपमेंट होना चाहिए, टैलेंट का भी विकास होना चाहिए, तो कोई काम काज कर सके, रोजगार पा सके। शिक्षा स्वास्थ्य, ठीक है, एजुकेशन हेल्थ मिलनी चाहिए। शिक्षा स्वास्थ्य जिसमें स्वच्छता और जन स्वास्थ्य दोनों शामिल है, मतलब हेल्थ को लेकर करके भी एजुकेशन देनी चाहिए, जिसमें क्या हो कि स्वच्छता साफ सफाई का क्या महत्व है, जन स्वास्थ्य कि जनता के लिए जो स्वास्थ्य है उसके लिए क्या इंपॉर्टेंस है, ये सारी बातें बताई जाए। फिर भूमि सुधार की बात करेंगे। देखिए भूमि सुधार, आप ये बात ध्यान रखिएगा, गांव जो है ना, गांव की एक बड़ी पहचान है कि वहां पर कृषि आधारित अर्थव्यवस्था चल रही है। मुख्यतः जो कृषि होती है, एग्रीकल्चर होता है, वो गांव में ही होता है, ठीक है ना। अब जहां पे कृषि की बात होगी वहां पे भूमि सुधार की बात जरूर होगी, लैंड रिफॉर्म्स की बात जरूर होगी। और भूमि सुधार क्या है? भूमि सुधार यह है कि जमींदारों के पासों से जमीन को लेकर करके असली किसानों को जमीनें देना, ये भूमि सुधार है। लैंड सीलिंग एक्ट लगाना, मतलब इससे ज्यादा जमीन आप नहीं रख सकते हैं, ये भूमि सुधारों में है। और किसानों की मदद करना, सहायकी देना, ये सब भी इसका बड़ा भाग माना जाएगा। प्रत्येक क्षेत्र के उत्पादक संसाधनों का विकास, प्रत्येक क्षेत्र के जो उत्पादक संसाधन है उसका विकास हो, मतलब ऐसे संसाधन जो उत्पादन करने वाले हो उनका विकास हो, उनका डेवलपमेंट हो। आधारिक संरचना का विकास, जैसे बिजली, सिंचाई, साख, ऋण, विपणन, परिवहन सुविधाएं, ग्रामीण सड़कों के निर्माण सहित राजमार्ग के पोषक सड़कें बने, कृषि अनुसंधान विस्तार और सूचना प्रसार की सुविधाएं। और क्या होना चाहिए? आधारिक जो संरचना है, जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है वो होना चाहिए। इसमें क्या है, गांव में बिजली हो, गांव में सिंचाई मतलब खेतों तक पानी पहुंचाने की व्यवस्था हो, साख की व्यवस्था, ऋण की व्यवस्था भी होनी चाहिए। ये साख, ऋण, उधार क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि हमें पता है जब किसान बीज बोता है वहां से लेकर करके किसान की फसल कटने और उसके बेचने तक उसको पैसों की आवश्यकता होती है। अब अगर वो गांव के बड़े-बड़े सेठ व्यापारियों से पैसा लेता है तो वहां पर बहुत ज्यादा ब्याज उससे लिया जाता है। इसलिए क्या हो कि सरकारी बैंक वहां पर खुले, बैंक वहां पर खोले सरकार, और सस्ते में ऋण दे, जिससे कि वो अच्छे से खेतीबाड़ी कर सके, उनका बीमा वीमा करे, जिससे कि अगर कोई फसल में नुकसान भी हो जाता है तो उनकी भरपाई हो सके। विपणन, मार्केटिंग की बात आ जाती है। परिवहन सुविधाएं वहां पर अच्छी होनी चाहिए। और परिवहन सुविधा अच्छी कैसे होगी? ग्रामीण जो सड़कें हैं उनका निर्माण हो और बारहमासी सड़कें बननी चाहिए, पक्की सड़कें बननी चाहिए जो कि बारह महीने चलती रहे। ऐसा नहीं बारिश आई सड़कें खराब टूट गई। अब सड़कें अच्छी होंगी और उनको राजमार्ग के साथ जोड़ा जाना चाहिए, जिससे क्या होगा, सड़कें बढ़िया होंगी, राजमार्ग के साथ जोड़ दिया जाएगा तो बढ़िया सड़क होगी, तो गांवों से जो भी खेतीबाड़ी का सामान है वो शहरों में जल्दी पहुंच पाएगा, वहां से कोई सामान आ रहा वो जल्दी पहुंच पाएगा। कृषि अनुसंधान विस्तार सूचना प्रसार की सुविधाएं हो। कृषि अनुसंधान, कृषि पर अनुसंधान रिसर्च करने का भी व्यवस्था होनी चाहिए कि साहब ये मिट्टी में क्या उगाया जाए, मिट्टी उपजाऊ है या नहीं है, और उस पर सूचना देने का भी काम होना चाहिए कि साहब अब भी जो स्थिति है, इस बारिश की स्थिति हो रही है, मानसून आने की स्थिति, उनको पहले सूचनाएं मिले जिससे कि किसान पहले से कुछ तैयारियां करके रख सके।
निर्धनता निवारण और समाज के कमजोर वर्गों की जीवन दशाओं में महत्वपूर्ण सुधार के विशेष उपाय, जिसमें उत्पादक रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। अब निर्धनता निवारण होना चाहिए, मतलब गरीबी को दूर किया जाना चाहिए, ठीक है, और समाज के जो कमजोर वर्ग है उनकी जीवन दशाओं में महत्वपूर्ण सुधार के विशेष उपाय करने चाहिए। मतलब गरीबी को दूर करो और जो कमजोर वर्ग के लोग हैं, जैसे गरीब हो गए, कोई पिछड़े वर्ग के लोग हो गए, ऐसों की जो स्थिति है, दशा है, उसमें सुधार किया जाना चाहिए, जिसमें उत्पादक रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने पर विशेष ध्यान देना चाहिए। और इसमें क्या हो, उत्पादक रोजगार के अवसर, मतलब रोजगार के अवसरों पर भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि रोजगार के अवसर लोगों को मिलेंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी आय बढ़ेगी, आय बढ़ेगी तो आर्थिक स्थिति और सामाजिक स्थिति में उसके सुधार आएगा ही आएगा। गैर कृषि उत्पादक क्रियाकलापों <coughs> जैसे खाद्य प्रसंस्करण, स्वास्थ्य सुविधाओं की अधिक उपलब्धता, घर और कार्यस्थल पर स्वच्छता संबंधी सुविधाएं तथा सभी के लिए शिक्षा को सर्वोच्च वरीयता ताकि तीव्र ग्रामीण विकास हो सके। गैर कृषि उत्पादक क्रियाकलाप, देखिए अब आप ही देखिए कि जो गांव में है ना, गांव में लोग ज्यादा कृषि पर ही निर्भर है और कृषि पर ज्यादा निर्भर है। और दूसरी बात, कृषि जो निर्भर है ना वो क्या है, मानसून पर निर्भर है हमारे। तो अब क्या होगा, अगर मानसून नहीं आया तो बारिश नहीं आई तो मतलब फसलें खराब हो जाएंगी, ज़्यादा हो गई तो फसलें खराब हो जाएंगी। तो काफ़ी डिपेंडेंसी हमारी प्रकृति पर है <clears throat> खेती बाड़ी को लेकर के, <clears throat> इसीलिए किसानों को ज़्यादा नुकसान हो जाता है ये सब। तो ज़रूरत क्या है कि किसान कृषि तो करे, खेती बाड़ी तो करे, पर उसके अलावा अलावा क्या है, गैर कृषि क्रियाकलापों में भी जुड़ जाए, जो कृषि से ना जुड़े हुए हो, तो जिससे अपना जीवन चलता रहे, ठीक है ना। जैसे आपने क्लास नाइन्थ में पालमपुर गांव की कहानी पढ़ी थी, तो वहां पर डेयरी का काम हो रहा है, वहां पर परिवहन का काम हो रहा है, कोई दुकान खोल रखी, ऐसे काम हो रखे हैं, ये सब। तो ये उसी के उदाहरण, स्वास्थ्य सुविधाएं होनी चाहिए, स्वच्छता संबंधी सुविधाएं लोगों को दी जाए, और शिक्षा तो सबको, शिक्षा को तो वरीयता दी जाए। मतलब गांव में भी हर व्यक्ति क्या करे, एजुकेशन को सबसे प्रायोरिटी दे कि साहब पढ़ाना तो सबको है, पढ़ना तो सबको है। देखिए पढ़ाई लिखाई का अर्थ यही नहीं होता कि हम सरकारी नौकरी लग जाए, पढ़ाई लिखाई का अर्थ यही नहीं होता कि हम करोड़ों लाखों रुपए कमा लें। शिक्षा से क्या होता है, मानव के सोचने की क्षमता बढ़ती है, बेहतर क्षमता बनती है कि हाँ साहब वो सोचता है कि अच्छा ऐसा हो रहा है, क्या ये सच में सही है, क्या ऐसा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, जो भी है वो तर्क के आधार पर, रीजंस के आधार पर बात करना शुरू कर देता है। ठीक है, अगर वो शिक्षित होता है तो ग्रामीण विकास और भी ज्यादा तीव्रता से होगा अगर लोग शिक्षित होंगे तो। चलिए, तो अब ग्रामीण विकास क्या है, ग्रामीण विकास में किन किन चीजों को वरीयता देने की बात सरकार करती है <coughs> वो अपन लोगों ने देख लिया। अब अपन बात करते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में साख और विपणन। देखिए साख का मतलब सीधा सा उधार होता है, उधार उधार बोल दीजिए, साख बोल दीजिए, ऋण बोल दीजिए, लोन बोल दीजिए, इन सब का एक ही अर्थ है, आप पैसे किसी से उधार ले रहे हो। अब देखिए साख का अगर सही मायने में अर्थ देखा जाए तो साख का मतलब एक प्रकार से इमेज होता है, रेपुटेशन होती है, ठीक है। मतलब किसी की जो इज्जत वाली बात होती है ना कि साहब मेरी इज्जत <coughs> तो उसको साख के लिए यूज करा जाता है। साख का कहीं ना कहीं इज्जत से कनेक्शन होता है। पर अब क्या होता है कि इसको उधार की जगह क्यों इस्तेमाल करा गया सर?
तो कारण ये बच्चों कि जिसकी अच्छी इमेज होती है ना, व्यक्ति उसी को पैसा देता है। जैसे आज मान लीजिए आज कोई व्यक्ति आपके पास आ रहा है, आप जानते हो उस व्यक्ति को कि साहब वो बहुत खराब आदमी है, पैसे देने की क्षमता में भी होगा तो भी नहीं दे पाएगा, ठीक है ना, तो फिर ऐसे को आप पैसे दोगे तो उसकी इमेज ही खराब है। और लोगों ने कहना यार मुझसे भी पैसे लिए थे खा गया, मेरे पैसे लिए थे खा गया, आप उसको दोगे नहीं, उसकी इमेज खराब है। जब इमेज खराब है तो कोई भी व्यक्ति उसको पैसे नहीं देगा। उसकी साख जो बनी हुई है ना, इमेज जो बनी हुई है वो खराब बनी है। और कोई व्यक्ति चाहे मजदूरी करता हो पर उसने जिस समय बोला है उस समय व्यवहार पूरा निभाया है, तो अगर कोई व्यक्ति आपको बोले, आप किसी बोले यार वो पैसे मांग रहे दे दो, बोले दे यार एक नंबर का व्यक्ति, चाहे दस दिन बाद दे पर देगा जरूर वो व्यक्ति, उस व्यक्ति के पैसे कहीं नहीं जाएंगे, उसने इमेज अच्छी बना रखी है। तो साख बढ़िया है तो आपको उधार मिलने में आसानी हो जाती है, इसलिए उधार को साख की जगह इस्तेमाल करा जाता है। तो अब <coughs> ग्रामीण क्षेत्रों में साख और विपणन, विपणन का मतलब ये होता है कि मतलब जो कृषि का सामान तैयार हो जाता है उसको बेचने की जो प्रक्रिया है उसके लिए सरकार आगे के कदम उठाए, वो विपणन में, मार्केटिंग में <coughs> आ जाता है। तो सर <coughs> सरकार किसानों को साख उधार देने के लिए क्या करे और मार्केटिंग के लिए क्या करे वो देखते हैं। सबसे पहले साख की चर्चा करते हैं। कृषि अर्थव्यवस्था की संवृद्धि समय समय पर कृषि और गैर कृषि कार्यों में उच्च उत्पादकता प्राप्त करने के लिए मुख्य रूप से पूंजी के प्रयोग पर निर्भर करती है। देखिए, तो कृषि अर्थव्यवस्था की संवृद्धि मतलब कृषि अर्थव्यवस्था की ग्रोथ हो वो बढ़े, समय समय पर कृषि और गैर कृषि कार्यों में उच्च उत्पादकता प्राप्त करने के लिए, मतलब चाहे कृषि का काम हो चाहे गैर कृषि का, उसमें ज्यादा उत्पादकता प्राप्त करनी है, मतलब ज्यादा प्रोडक्शन अगर हमें करना है तो उसमें किसकी आवश्यकता होगी, पूंजी के प्रयोग की आवश्यकता होगी, मतलब पैसे की जरूरत होगी। भैया आज आप ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करना चाहते हो तो किस चीज की जरूरत है कि भाई ज्यादा से ज्यादा पैसा हो जिसमें आप इन्वेस्ट कर सको और आप अच्छे से अच्छा प्रोडक्शन कर सको, चाहे वो कृषि हो चाहे गैर कृषि कार्य हो। खेतों में बीजारोपण से फसल पकने के बाद आमदनी होने तक की अवधि <coughs> बहुत लंबी होती है, इसी कारण किसानों को बीज, उर्वरक, औजार आदि के लिए ऋण लेने पड़ते हैं। अब देखो, खेतों में बीजारोपण मतलब जिस दिन बीज बोया जाएगा उस दिन से लेकर के फसल पकने तक का जो समय होता है वहां तक आमदनी होने तक एक अवधि बहुत लंबी है। देखो, किसान के हाथ में पैसा कब आएगा? पहले वो बीज बोएगा, उसकी पूरी तैयारी करेगा, फिर उसकी कटाई करेगा, फिर उसको तैयार करके फिर वो बेचेगा, और जब बेचेगा तब पैसा आएगा। तो इतना समय तक उसके पास पैसा कहां से आएगा? नहीं आएगा ना। तो इसलिए सरकार को क्या करना चाहिए कि किसानों को बीज के लिए <coughs> कि वो बीज खरीद सके, उर्वरक मतलब जो खाद होती है, फर्टिलाइजर होते हैं, उनके लिए पैसा देना चाहिए। औजार मतलब किसी प्रकार कोई ट्रैक्टर खरीदना है या और कोई खेतीबाड़ी में कोई भी औजार काम आता है उसको खरीदने के लिए क्या है, ऋण लेना पड़ता है। किसको? किसानों को ऋण लेना पड़ता है। अब ऋण किसान पहले क्या करते थे कि जो गांव में साहूकार महाजन होते हैं, जो बड़े-बड़े व्यापारी होते हैं, साहूकार महाजन शब्द ही उनके लिए प्रयोग करा जाता है जो पैसे उधार देते हैं।
और जनरली जो गाँव में पैसे उधार दिया करते थे ये बहुत ज्यादा ब्याज लिया करते थे बच्चों। मतलब कभी कभार तो कुछ किसानों की तो बेचारों की यह हालत हो जाती थी कि जितना पैसा ब्याज पर लिया है उससे ज्यादा तो ब्याज का पैसा हो जाता था। मतलब मान लीजिए बीस हजार रुपये उधार लिए या मान लीजिए एक लाख रुपये उधार लिए, पता चला एक साल दो साल बाद तो उसका दो साल बाद उसका अमाउंट ढाई लाख हो गया, क्योंकि डेढ़ लाख का तो ब्याज हो गया। तो कभी कभार बहुत ज्यादा ब्याज ये साहूकार महाजन लगाते हैं। उन्हें अपने पारिवारिक निर्वाह खर्च और शादी, मृत्यु और धार्मिक अनुष्ठानों के लिए कर्ज का ही आसरा रहता है। <coughs> तो इन सब के लिए खेतीबाड़ी के लिए तो कर्जा लेते हैं सो लेते हैं, उसके अलावा अपने परिवार का जीवन चलता रहे उसके लिए भी उनको खर्चा कर्जा लेना पड़ता है। शादी के लिए भी किसी की डेथ हो जाती है वहां पर आने जाने के लिए सब चीज़ों के लिए खर्चा चल लगता है, तो वहाँ कर्जा लेते हैं। धार्मिक अनुष्ठान कर रहे हैं, इन सब के लिए वो कर्ज ही लेते हैं। स्वतंत्रता के समय तक महाजन और व्यापारी छोटे सीमांत किसानों और भूमिहीन मजदूरों से बहुत ऊंची दर से ब्याज वसूलने और ऋण खाते में हेराफेरी का ऐसा कुचक्र चला रहे थे कि वे कभी भी ऋण पास से मुक्त नहीं हो पाते थे। देखिए अब आज़ादी तक अगर अपन लोग देखें तो उस समय तक क्या हो रहा था, ये जो बड़े-बड़े महाजन महाजन है, जमींदार है, साहूकार है, बड़े-बड़े व्यापारी है, तो ये क्या करते थे, जो छोटे और सीमांत किसान हुआ करते थे या जिनके पास ज़मीनें नहीं हुआ करती थी खेतीबाड़ी के लिए, तो जब वो इनके पास पैसे मांगने जाया करते थे तो पैसे तो दे देते थे पर बहुत ज़्यादा ब्याज इनसे लगाया करते थे और इतना ब्याज होता था कि कभी वो व्यक्ति उस ऋण जाल से वापस निकल ही नहीं पाता था। पहले मूल चुकाएगा, फिर धीरे धीरे ब्याज चुकाता चुकाता तो उसकी जो पीढ़ियां हैं वो निकल जाती है। तो बहुत थोड़ी सी स्थिति ठीक नहीं थी, बुरी स्थिति उस समय किसानों की थी। भारत ने उन्नीस सौ उनहत्तर में सामाजिक बैंकिंग आरंभ कर इस व्यवस्था में एक बड़ा बदलाव लाने का प्रयास करा। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में सामाजिक बैंकिंग ला करके सरकार ने बड़ा बदलाव उसमें करा है। <coughs> उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना की गई। ये बैंक संपूर्ण ग्रामीण वित्त व्यवस्था के समन्वय के लिए एक शीर्ष संस्थान है। तो उन्नीस सौ बयासी में 1982 में एक संस्था खोली गई जिसका नाम है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। मतलब खेतीबाड़ी का और गांवों के विकास करने के लिए संस्था खोली गई है। और ये बैंक संपूर्ण ग्रामीण वित्त व्यवस्था के समन्वय, मतलब गांवों को उधार देने के, पैसे उधार देने के लिए, उनमें तालमेल बनाने के लिए कि साहब कितना पैसा दिया जा रहा है कितना नहीं, उसके लिए सबसे बड़ी संस्था है। आज ग्रामीण बैंक <coughs> की संस्थागत संरचना में अनेक बहु एजेंसी संस्थान जैसे व्यावसायिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, सहकारी और भूमि विकास बैंक सम्मिलित है। ये सस्ती ब्याज दरों पर पर्याप्त ऋण की पूर्ति करना चाहती है। देखिए अब क्या हो रहा है, अब समय बदल चुका है। अब बैंकों में बहुत सारा, गांव में बहुत सारी संस्थाएं, व्यावसायिक बैंक, जितने भी आप ये बैंक देखते हैं वो सारे व्यावसायिक बैंक हैं। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक गांव में स्पेशली बैंक खोले गए आरआरबी के नाम से।
ठीक है, आरआरबी के नाम से रीजनल रूरल जो बैंक है वो, सहकारी और जो भूमि विकास बैंक होते हैं वो, ये सब सस्ती ब्याज दरों पर अब उधार देते हैं। स्वयं सहायता समूह सेल्फ हेल्प ग्रुप एसएचजी का भी ग्रामीण साख व्यवस्था में प्रादुर्भाव हुआ, क्योंकि औपचारिक साख व्यवस्था न केवल अपर्याप्त थी बल्कि ग्रामीण सामाजिक तथा सामुदायिक विकास में पूरी तरह समन्वित साबित हुई है। देखिए अब क्या था एसएचजी या सेल्फ हेल्प ग्रुप स्वयं सहायता समूह, ये क्या होते हैं पहले वो सुन लीजिए। इसमें क्या होता है, जनरली 15 से जो 20 लोग होते हैं और जनरली मुख्यतः महिलाएं ही इसमें होंगी, वो जुड़ती है और हर महीने की छोटी छोटी अपनी बचत करना शुरू करती हैं, जैसे एक एक हज़ार रुपये जोड़े, पाँच पाँच सौ रुपये जोड़े। अब 20 औरतें भी जुड़ी और उन्होंने सबने हज़ार हज़ार रुपये जोड़ लिए तो बीस हज़ार रुपये हो गए। अब वो क्या करती है, कभी भी किसी उन 20 महिलाओं में से किसी को जरूरत होती है तो उसको दे देते हैं <coughs> कि हाँ साहब उस महीने इसके जो है वहाँ रिश्तेदार में शादी है तो इसको वहाँ जाना है तो उसके लिए वो पाँच हज़ार रुपये उधार ले रही है, वो ले लेगी, इस प्रकार से। तो अब वो पैसा इकट्ठा भी होता जाएगा और जिसको जरूरत होगी दे देंगे। और जब पैसा उधार दे रहे हैं किसी को तो वो उससे बहुत कम दर में ब्याज भी लेंगे। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप ने भी बड़ी महत्वपूर्ण जो काम है स्वयं सहायता समूह ने भी निभाया है। और इसका क्या कारण है, पहली बात तो क्या है, जो ये औपचारिक जितना भी खोला गया था, व्यावसायिक बैंक हो गए, सहकारी समितियां हो गई, आरआरबी हो गया, ये जो सब खोले गए ये भी अपर्याप्त थे, पूरी तरीके से इतने नहीं थे कि सारे गांव में खुल गए हों या पूरी सारी सुविधाएं लोगों को मिलने लगी। इस प्रकार एकत्र राशि में से जरूरतमंद सदस्यों को ऋण दिया जाता था। तो जो राशि एकत्र होती थी, जो राशि इकट्ठी होती थी, उसमें से जो भी जरूरतमंद सदस्य है जिसको जरूरत होती थी उसको ऋण दिया जाता था और उचित दर का ब्याज लिया जाता था। इतना ही ब्याज लिया जाता था जिससे कि वो चुका सके, वो दे सके। उस ऋण की राशि छोटी-छोटी आसान किस्तों में लौटाई जाती थी, ब्याज की दर भी उचित रखी जाती थी। तो ऋण की राशि छोटी-छोटी किस्तों में चुकाई जाती थी कि हाँ भैया पाँच हज़ार रुपये लिए तो एक काम कर, हर महीने पाँच पाँच सौ दे देना तो दस महीने में ये हो जाएंगे, और एक काम करना दो सौ रुपये तो ब्याज के दे देना तो वो हो जाएंगे। तो बहुत मतलब एक उदाहरण दे रहा हूँ, मतलब बहुत कम कम किस्तों में आप चुका सकती थी वो महिलाएं या जो भी स्वयं सहायता समूह में जुड़े हुए होते थे, और बहुत कम ही ब्याज उनसे लिया जाता था। मई 2019 तक चौवन लाख महिलाएं स्वयं सहायता समूह में लगभग 6 करोड़ महिला सदस्य हैं। तो देखिए 2019 तक स्वयं सहायता समूह कितने हैं, चौवन लाख है, और उनमें कितनी महिलाएं जुड़ी हुई हैं, 6 करोड़ महिलाएं जुड़ी हुई हैं। लगभग दस हजार से पंद्रह हजार रुपए प्रति एसएचजी, मतलब हर सेल्फ हेल्प ग्रुप दस से पंद्रह हजार रुपए। इसके अतिरिक्त ढाई लाख प्रति एसएचजी को परिक्रमी निधि के रूप में सामुदायिक निवेश सहायता कोष का सर्जन किया जाता है। तो ये सामुदायिक निवेश सहायता कोष का सर्जन किया गया है, जिसमें हर ग्रुप के लिए दस से पंद्रह हजार रुपये और हर एसएचजी ग्रुप के लिए ढाई लाख तक की परिक्रमी निधि रखी गई है, जिसके फलस्वरूप आय सर्जन हेतु महिला सदस्य स्वराज को स्वरोजगार को अपना सकती है। इस प्रकार की साख उपलब्धता को अति लघु साख कार्यक्रम भी कहा जाता है। अब देखिए क्या होता है, जब ये स्वयं सहायता समूह लंबे समय तक, एक साल दो साल तक बचत करना शुरू करती है, तो ये फिर उनको क्या है, बैंक भी लोन देना आसान समझते हैं, आसानी से लोन दे देते हैं। अब वो जो लोन या जो भी कोई पैसा कहीं से भी मिलता है, वो पैसा किस लिए मिलता है? स्वरोजगार के लिए मिलता है। <coughs> स्वरोजगार का मतलब क्या है? सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, मतलब आप कोई खुद का कुछ काम धंधा शुरू कर दो। मतलब सरकार ये चाहती है कि पैसा ऐसी जगह लगना चाहिए, पैसा ऐसे स्थान पर जाना चाहिए जहां से पैसे से पैसा बने। अब जनरली क्या होता है, कोई भी महिला हो या कोई भी लोग हो, वो क्या करते हैं, पैसा ले लेते हैं, वो घर के कामकाज में खर्च कर देते हैं, शादी में चले गए, शादी में खर्च हो गया, किसी की डेथ हो गई वहां खर्च कर दिया, ऐसे नहीं। पैसे का यूज क्या होना चाहिए, ऐसी जगह लगाया जाए जहां से पैसे से वापस से पैसा बने। तो यहाँ पर स्वरोजगार, खुद का कोई धंधा खोल ले, कोई काम धंधा शुरू कर ले, जिससे फिर पैसे आय का सर्जन हो, इनकम उनकी बढ़े। महिलाओं के सशक्तिकरण में भी सहायता की है, तो और स्वयं सहायता समूह ने महिलाओं के सशक्तिकरण में, महिलाओं को मजबूत बनाने में सहायता करी। कैसे, ये कैसे? अब देखो 15-20 महिला है, वो बैठेंगी, इकट्ठी होंगे, तो वो अपनी समस्याएं भी तो शेयर करेंगी। देखो यार मेरा जो पति है वो मुझे इस प्रकार से मारता है, तो फिर दूसरी बताएगी, बोले यार ये तो गलत है, ये तो घरेलू हिंसा है, ऐसा नहीं, तू उसको समझा नहीं समझाए तो देख ऐसे थाने में बता सकती है तू, यार मेरी बेटी पढ़ने में समस्या आ रही, तो अरे वह वो समस्या वह है तो ऐसे दूर हो जाएगी। तो मतलब अलग-अलग तरीके से जो महिलाएं अपनी समस्याएं रख सकती हैं, एक हो रही हैं, और वो एक होकर सारी महिलाएं वो एक कर लेती हैं, तो उनके घरों में जो पति हैं वो शराब वराब का सेवन करते हैं वो बंद करवा सकती हैं। आप एक आंदोलन चला था ताड़ी विरोधी, ताड़ी विरोधी आंदोलन आंध्र प्रदेश में, वहाँ के पे महिलाओं ने शराबबंदी के लिए आंदोलन चलाया था, ठीक है ना। <coughs> शराबबंदी के लिए आंदोलन चलाया था क्योंकि वहाँ पे जो शराब की दुकानें खुलती थी तो उनसे उनके जो पति होते हैं वो पीते हैं और पूरा घर की जो स्थिति, सारी स्थिति खराब हो जाती है, तो और उनके स्वास्थ्य भी खराब होते हैं, तो वो बंद करवाया था। तो महिलाएं यूनाइट होती है, एक होती है, डिस्कस करती है, तो काफ़ी समस्याओं का समाधान वो निकाल लेती है और खुद को एम्पावर करती है, मजबूत बनाती है। नोट इन ऋण सुविधाओं का प्रयोग किसी न किसी प्रकार के उपभोग के लिए ही हो रहा था, बस समस्या यही थी। ये जो भी ऋण लिया जा रहा था उन सबका जो उपभोग है ना, किस जो प्रयोग हो रहा था वो किसी ना किसी उपभोग के लिए हो रहा था, मतलब ऐसे ही जनरल जो अपना काम है उसके लिए, शादी ब्याह के लिए हो गया है, किसी मृत्यु मौत के लिए हो गया, इन सब के लिए। मतलब पैसा कहीं स्वरोजगार के लिए नहीं लगाया जा रहा है, पैसा कहीं किसी जो काम धंधे में लगना चाहिए था उस काम धंधे में नहीं लगाया जा रहा, पैसा ऐसी जगह नहीं लगाया जा रहा जहां से वापस पैसा बने और उनकी स्थिति सुधरे। वो तो सिर्फ ऐसी जगह पैसा लगा रहा है जहां खर्च हो जाएगा, फिर उनको कमा कर के ही वो पैसा चुकाना पड़ेगा। ओके, अब देखते हैं ग्रामीण बैंकिंग एक आलोचनात्मक मूल्यांकन। अभी जो ग्रामीण बैंकिंग अपन लोगों ने पढ़ी, सहकारी समिति हो गया, आरआरबी हो गया, व्यावसायिक बैंक हो गए, इनकी एक आलोचनात्मक मूल्यांकन करते हैं। मूल्यांकन का मतलब क्या होता है? इवोल्यूशन करना और मतलब जांचना, और आलोचनात्मक का मतलब होता है अच्छाई बुराई दोनों जांचना। ठीक है, आलोचना भी करनी है, मतलब बुराई भी करनी है और तारीफ भी करनी है। तो आइए ग्रामीण बैंकिंग कहां तक सफल हुआ, कहां तक असफल, वो देख लेते हैं। बैंकिंग व्यवस्था के त्वरित प्रसार का ग्रामीण कृषि और गैर कृषि उत्पादन, आय और रोजगार पर सकारात्मक प्रभाव रहा है। तो देखिए, शुरुआत अच्छे से करी है कि बैंकिंग व्यवस्था का त्वरित प्रसार, जो जल्दी से बैंकिंग व्यवस्था फैली है, उसका ग्रामीण कृषि और गैर कृषि उत्पादन पर आय और रोजगार दोनों पर बहुत अच्छा प्रभाव हो रहा है। विशेष रूप से हरित क्रांति के बाद से किसानों को साख सेवाएं और सुविधाएं देने तथा उनकी उत्पादन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए अनेक प्रकार के ऋण देने में इन्होंने सहायता करी है। और हरित क्रांति के बाद तो विशेष कर करके किसानों को खेतीबाड़ी में सुधार करने के लिए, उत्पादकता बढ़ाने के लिए अलग-अलग प्रकार के जो ऋण है वो सरकार देने का काम कर रही है। किंतु अभी भी हमारी बैंकिंग व्यवस्था उचित नहीं बन पाई है, ठीक है। अभी अच्छी है, अच्छा काम कर रही है हमारी बैंकिंग व्यवस्था, पर अभी भी कुछ कमियां हैं, अभी भी कुछ डीमेरिट्स हैं। तो क्या कमियां हैं, अभी हमें बहुत सुधार करना है, क्या क्या है वो देखिए। न ये सही ऋण चाहने वालों को ऋण दे पाती है और न ही इनकी कोई प्रभावपूर्ण ऋण वसूली व्यवस्था बन पाई है। <laughs> देखो अब सबसे बड़ी दिक्कत तो क्या होता है, जो जिनको सच में ऋण चाहिए ना, जिनको सच में उधार चाहिए, उनको बैंक उधार नहीं देता है। ये वाला कागज लाओ, ये वाला कागज देना पड़ेगा, इस कागज को जमा कराओ। अब ऋण भी कौन ले लेता है बैंकों से? जो पढ़े लिखे बड़े होते हैं ना, वही जाके बैंक साहब मैं तो किसान हूँ, लाओ मुझे ऋण दो। पर जो सच में जो किसान है, जो बहुत सच में उसको पैसों की जरूरत है, उसको बैंक भी ऋण नहीं देता है, ठीक है ना। ये कागज लाना है, ये जमा करवाओ, ये वाला दिखाओ, जमीनें दिखाओ, कहाँ पे खेती बाड़ी। तो हजारों साल फिर वो सोचता है यार इतना कौन करेगा, महाजन साहूकार से ही <coughs> ले लेते हैं। तो न तो सही ऋण चाहने वालों को ऋण दे पाती है और न ही इनके पास ऋण वसूली की कोई व्यवस्था है कि अगर ऋण नहीं लौटाया किसी ने तो हम कैसे वसूल करेंगे, हम कैसे उससे लेंगे, उसका कोई सिस्टम, कोई व्यवस्था इनके पास नहीं है। कृषि ऋणों की वसूली नहीं होने पाने की समस्या बहुत गंभीर है। ये एक बड़ा सवाल भारत में है कि कृषि जो ऋण है, मतलब जो किसानों को ऋण दिया जाता है, उधार दिया जाता है, उसकी वसूली नहीं हो पाती, मतलब वो वापस नहीं आ पाता है। ये बड़ी गंभीर समस्या है, बहुत गंभीर समस्या है कि जो किसानों को ऋण दिया जा रहा है, जो उधार दिया जा रहा है, काफी किसान जो है उसको नहीं लौटा पाते हैं, वापस नहीं दे पाते। ये पॉइंट वापस रिपीट हो गया, वसूली नहीं हो पाती, ये बड़ी समस्या। कृषि ऋण का भुगतान न कर पाने वालों की संख्या में लगातार वृद्धि हुई है और कृषि ऋण का भुगतान न कर पाने वाले जो हैं उनकी संख्या में क्या हुआ, लगातार वृद्धि हुई है। मतलब ये लगातार जो काउंटिंग है वो बढ़ी है, जिन्होंने कृषि का जो लोन है वो नहीं चुकाया हो। सभी वयस्कों को अब देखिए सरकार ने थोड़ा सुधार करा। अब देखो कि लोगों को क्या करा, बैंकों से जोड़ने का काम करा है, लोगों को बैंकिंग सिस्टम पर विश्वास करना थोड़ा सिखाया है सरकार ने। सभी वयस्कों को जन धन योजना नामक योजना के एक भाग के रूप में बैंक खाते खोलने के लिए प्रोत्साहित किया गया। तो जैसे मोदी जी की जब सरकार आई तो उन्होंने क्या, जो सभी वयस्क है, सभी जो एडल्ट है, उनके जन धन योजना के नाम से क्या खाते खुलवाए कि साहब आप लोग क्या करिए, बैंक में खाता खोलिए।
उन बैंक खाता धारकों को एक दो लाख रुपए में आकस्मिक बीमा कवरेज और दस हजार रुपए में ओवरड्राफ्ट सुविधा मिल सकती है और वे अपने वेतन, वृद्धावस्था पेंशन और सरकार के अन्य सामाजिक सुरक्षा भुगतान बैंक खातों में स्थानांतरित कर सकते हैं। तो उनको एक से दो लाख रुपए तक की कोई आकस्मिक, मतलब अचानक कोई घटना घट जाए उसका बीमा देंगे। दस हजार तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा दी जाएगी, मतलब अगर आपके बैंक में नहीं भी हो तो भी आप दस हजार रुपये तक निकाल सकते हैं। आपको कोई वेतन है वो भी बैंक में आ जाएगा, आप बुजुर्ग हैं उसकी कोई पेंशन आ रही है वो भी बैंक में आ जाएगी। और बाकी सरकार किसी भी प्रकार का कोई आपके पैसा देती है तो वो आपको किस में ट्रांसफर कर देगी, बैंकों में ट्रांसफर आपके कर देगी। तो इसलिए जनधन योजना में बैंक खाते खुलाया गया जिससे सरकार डायरेक्ट जनता को पैसा बैंक में डाल सके। न्यूनतम बैलेंस रखने की भी कोई आवश्यकता नहीं है, तो कम से कम एक जो बैलेंस रखना होता है अपना बैंक अकाउंट का बनाए रखने के लिए, अब वो न्यूनतम बैलेंस रखने की भी कोई आवश्यकता नहीं है। ये सुधार करे गए हैं जिससे कि लोग बैंक खातों से जुड़े, बैंकिंग व्यवस्था से जुड़े। कृषि विपणन व्यवस्था या एग्रीकल्चरल मार्केटिंग सिस्टम, ठीक है। अब देखिए, कृषि विपणन वह प्रक्रिया है जिसमें देश भर में उत्पादित कृषि पदार्थों का संग्रह। देखिए, तो अब कृषि विपणन या जो एग्रीकल्चरल मार्केटिंग है, ये एक ऐसा प्रोसीजर है या एक ऐसा प्रोसेस, ऐसी प्रक्रिया है जिसमें क्या होगा, देश भर में जितना भी कृषि उत्पाद हुआ है उसके सारे पदार्थों को संग्रह करना, इकट्ठा करना, भंडारण मतलब उनको एक जगह लेकर के आना, ठीक है, फिर उसमें और कोई प्रोसेसिंग हो तो वो आ जाएगा, परिवहन ट्रांसपोर्टेशन होगा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए, उनकी पैकिंग होगी, वर्गीकृत किया जाएगा, अलग अलग जो प्रोडक्ट है उनको अलग अलग बांटा जाएगा और फिर फाइनली क्या करा जाएगा, उसका वितरण करा जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। स्वतंत्रता पूर्व व्यापारियों को अपना उत्पादन बेचते समय किसानों को तोल में हेराफेरी तथा खातों में गड़बड़ी का सामना करना पड़ता था। अब आजादी से पहले अगर अपन लोग देखें तो जो व्यापारी है, ठीक है, जो उत्पादन अपना किसानों से <clears throat> लिया करते थे तो वो क्या करते थे, तोल में हेराफेरी कर देते थे या खातों में किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी कर देते थे। उनके पास अपना माल रखने के लिए अच्छी भंडारण सुविधाएँ नहीं होती थी। अब चाहे किसान हो चाहे व्यापारी हो, तो उनके पास अपना माल रखने के लिए क्या अच्छी भंडारण सुविधा नहीं होती थी। अगर आपके पास आपके माल को स्टोर करने की जगह है तो आप क्या है, ज़्यादा माल खरीद सकते हैं, आप ज़्यादा माल रख सकते हैं। जैसे एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट है वो जल्दी खराब हो जाता है, जो भी खाने पीने की सब्जी है ये सब कुछ क्या जल्दी खराब हो जाती है, तो उसके लिए जो भंडारण भी चाहिए कौन से, शीत गृह वाले चाहिए, कोल्ड स्टोरेज चाहिए, मतलब जहां पर आप अपनी सब्जी वो रख सको जो थोड़ा समय तक अच्छे से सेफ रहे, फिर हम उसको बेच सकते हैं। पर उस समय ऐसी कोई भी व्यवस्था किसानों के पास या व्यापारियों के पास नहीं थी, तो इसलिए क्या करते थे, जिस भी दाम में बिकता था उसी दाम में बेचना पड़ता था, चाहे वो ज्यादा हो चाहे कम हो, कोई भी ऑप्शन नहीं था, क्योंकि उनको पता था अगर आज नहीं बेचा तो ये कल खराब हो जाएगा, फिर जो मिल रहा है हमें वो भी नहीं मिल पाएगा। इसलिए सरकार को निजी व्यापारियों को नियंत्रित करने के लिए बाजार में हस्तक्षेप करने को बाध्य होना पड़ा। तो ये जो व्यापारी हैं, ठीक है, इन व्यापारियों को कंट्रोल करने के लिए, नियंत्रित करने के लिए बाजार में हस्तक्षेप किसको करना पड़ा है, सरकार को, गवर्नमेंट को हस्तक्षेप करना पड़ा है, इंटरफेयर करना पड़ा है, जिससे कि जो किसानों की समस्या है वो दूर हो और जो व्यापारियों का नियंत्रण है, कंट्रोल है, वो थोड़ा सा कम हो। देखिए, हम समाजवादी व्यवस्था से थोड़ा सा प्रभावित रहे शुरुआत से, और चाहे पूंजीवादी रही हो चाहे समाजवादी रही हो, आज दुनिया के अधिकतर जो देश है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था वाले देश हैं, जो अधिकतम क्या कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं सरकार हस्तक्षेप करती है समाज के कल्याण के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए सरकार हस्तक्षेप करेगी ही करेगी। कृषि विपणन को सुधारने के लिए किए गए चार प्रमुख उपाय। अब जो कृषि विपणन है, जो एग्रीकल्चर मार्केटिंग है, उसको सुधारने के लिए जो उपाय करे गए हैं उनमें चार प्रमुख उपाय हैं, वो कौन-कौन से हैं देखिए। पहला कदम, व्यवस्थित एवं पारदर्शी विपणन की दशाओं का निर्माण करने के लिए बाजार का नियमन करना था। इस नीति से बहुत दूर तक कृषक और उपभोक्ता दोनों ही वर्ग लाभान्वित हुए। तो पहला कदम क्या करा, व्यवस्थित और पारदर्शी विपणन की दशाओं, ठीक है, बाजार का नियमन करा। बाजार को क्या करा है, रेगुलेट करने का काम सरकार ने करा है कि कितने में ये जो माल है, किसानों का माल कितने में बिकेगा, कितने समय तक उसको बेचा जा सकता है, नहीं बिका तो हम उसको कितने में खरीद लेंगे। इस प्रकार से बाजार को कंट्रोल, नियमन, रेगुलेट करने का काम सरकार कर रही है। तो एक पूरा व्यवस्थित मार्केट बनाने की कोशिश सरकार ने करी है। पारदर्शी, ट्रांसपेरेंट काम होगा। ट्रांसपेरेंट काम का मतलब है जहां पर किसी प्रकार की कोई चीटिंग नहीं होगी, किसी प्रकार का किसान के साथ, व्यापारी के साथ, उपभोक्ताओं के साथ कोई प्रकार का गलत नहीं होगा, सबको सही रेट पे दाम में जो भी वस्तु है वो मिलेगी। इससे कृषक किसान को भी फायदा हुआ है और उपभोक्ता, दोनों ही जो वर्ग है वो लाभान्वित हुए हैं। <coughs> दूसरा महत्वपूर्ण उपाय, सड़कों, रेल मार्गों, भंडार गृहों, गोदामों, शीतगृहों और प्रसंस्करण इकाइयों के रूप में भौतिक आधारित संरचनाओं का प्रावधान किया गया। अब देखिए, कोई भी जो उत्पादन हो रहा है, किसी भी चीज का जो प्रोडक्शन हो रहा है, उसमें जो आधारिक संरचना है, ये जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब इसीलिए सरकार ने ये सोचा कि जो किसानों की ये समस्या है उसको दूर करने के लिए हमें क्या है, जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको सुधारना पड़ेगा। इसलिए सरकार ने सड़कों पर पैसा खर्च करा, रेलवे पे सरकार ने पैसा खर्च करा। ये क्यों करा है? क्योंकि जैसे मान लीजिए सड़कें बहुत बेहतर है तो एक स्थान से सामान दूसरे स्थान पर बड़ी जल्दी पहुंच जाएगा, आसानी से सामान पहुंच सकता है, जल्दी पहुंच जाएगा तो खराब होने की चिंता खत्म होगी। आसपास के जो बड़े नगर है वहां जल्दी सामान पहुंचाया जा सकता है, और रेल मार्गों के द्वारा दूसरे जगह, दूसरे शहरों में बड़े-बड़े जो <clears throat> सिटीज है वहां सामान पहुंचाया जा सकता है। भंडार गृह गोदाम मतलब जहां आप अपना सामान इकट्ठा रख सकते हो। शीत गृह मतलब कोई ऐसी सब्जी या कोई भी ऐसा पदार्थ है कृषि का जो जल्दी खराब हो जाता है तो उसको क्या है, कोल्ड स्टोरेज, मतलब एक प्रकार से आप जैसे हमारी फ्रिज होती है ना, रेफ्रिजरेटर होता है, वैसा ही एक बड़ा सा होगा जिसमें आप वो अपना सामान रख दोगे तो खराब नहीं होगा, वो मतलब फ्रिज सा ही होता है सब कुछ उसमें। और प्रोसेसिंग यूनिट्स है वो बनाई गई है। भौतिक ये जो आधारिक संरचना है इनका प्रावधान करा गया है, सरकार ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करा है। सरकार के तीसरे उपाय में सरकारी विपणन द्वारा किसानों को अपने उत्पादों का उचित मूल्य सुलभ कराना, और तीसरा उपाय सरकार ने किसानों को अपने उत्पाद का उचित मूल्य सुलभ कराना कि जो भी किसान बेचेगा उसको उसका उचित मूल्य, उसका सही रेट है वो मिलेगा।
चौथे उपाय के अंतर्गत नीतिगत साधन है, जैसे कृषि उत्पादों के लिए न्यूनतम समर्थन कीमत सुनिश्चित करना, भारतीय खाद्य निगम द्वारा गेहूं और चावल के सुरक्षित भंडार के रखरखाव और सार्वजनिक वितरण प्रणाली राशन व्यवस्था के माध्यम से खाद्यान्नों और चीनी का वितरण। तो देखिए अब चौथा जो उपाय करा है उसमें नीतिगत साधन अपनाया। नीतिगत साधन का मतलब है पॉलिसीज को सरकार ने बनाई है, उन पॉलिसीज को सरकार ने अपनाया। सबसे पहले देखिए कृषि उत्पादों के लिए न्यूनतम समर्थन कीमत, न्यूनतम समर्थन कीमत का मतलब है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है। इतनी प्राइस पे तो कम से कम किसान बेचेगा, इतनी प्राइस पे तो किसी को खरीदना ही है, ठीक है। और इसके अलावा मिनिमम सपोर्ट प्राइस सरकार भी क्या करती है, किसानों से <clears throat> जो गेहूं या वो होता है, जो भी उनके उत्पाद होते हैं, अगर वो नहीं बिकते हैं मार्केट में <clears throat> तो उनको खरीद लेती है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस आगे भारतीय खाद्य निगम, भारतीय खाद्य निगम या इसको इंग्लिश में कहा जाता है बच्चों फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। क्या कहा जाता है? Food corporation of India. ये सरकार का विभाग है और सरकार के बिहाफ पर किसानों से अतिरिक्त जो गेहूं, चावल, जो चीज भी होती है वो खरीदता है और उसको क्या है फिर भंडार में इकट्ठा कर लेता है। और फिर इसी में जो ये इकट्ठा करा गया है ये कब काम आता है, ये राशन की दुकानों से, राशन की दुकानों से जो गरीब लोग हैं उनको बांटने के काम करती है। अभी आपने देखा कोरोना के समय काफी समय तक सरकार ने क्या है गरीबों को राशन बांटा है, वो कहाँ से आ रहा है? भारतीय खाद्य निगम में जो पड़ा राशन है वही तो आ रहा है, ठीक है। या किसी प्रकार का कोई अकाल आ जाता है, किसी प्रकार की सुनामी आ जाती है तो वहां पर सरकार राशन पहुंचाने का काम करती है। तो भारतीय खाद्य निगम और जो वहां पर भंडार पड़ा है उसको जो बांटने का सिस्टम है उसको क्या कहा जाता है? सार्वजनिक वितरण प्रणाली, या इंग्लिश में कहा जाता है पीडीएस, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। क्या जा-, कहा जाता है? Public distribution system. इन साधनों का ध्येय क्रमश किसानों को उपज के उचित दाम दिलाना तथा गरीबों को साही की मुक्त सब्सिडाइज्ड कीमत पर वस्तुएं उपलब्ध कराना रहा है। तो अब ये जो सारे काम करे जा रहे हैं, विशेष करके जो नीतिगत साधन, इनका क्या उद्देश्य है? किसानों को उपज के उचित दाम दिलाना। मतलब जो किसान उपज कर रहा है, जो भी किसान उगा रहा है, उसके उचित दाम उसको मिलने चाहिए, उसकी उपज के सही दाम उसको मिलने चाहिए, कम से कम उसका जितना खर्चा लगा वो तो निकले और थोड़ा बहुत उसको प्रॉफिट भी होना ही चाहिए। गरीब, गरीबों को सहायकी मुक्त कीमत पर वस्तुएं उपलब्ध कराना। देखिए सहायकी सरकार जब सहायकी देती है, सब्सिडी देती है, सब्सिडी में ये होता है कि थोड़ा बहुत तुम दो, थोड़ा बहुत हम लोग देते हैं, ये सहायकी है, ये सब्सिडी है। पर यहाँ पे सरकार किसी प्रकार की सब्सिडी नहीं, बिल्कुल बहुत ही सस्ते में, दो रुपए किलो में गेहूं, चार रुपए किलो में चावल। तो जो बीपीएल कैटेगरी के होते हैं, जो निर्धनता रेखा से नीचे लोग होते हैं, उनको सरकार राशन व्यवस्था के दुकान द्वारा, राशन की दुकानों के द्वारा एक अच्छी क्वालिटी का सामान पहुंचाने का प्रयास सरकार करती है। यद्यपि सरकार के इन सभी प्रयासों के बाद भी आज तक कृषि मंडियों पर निजी व्यापारियों, साहूकार, ग्रामीण राजनीतिक सामंतों, बड़े व्यापारियों तथा अमीर किसानों का वर्चस्व बना हुआ है। सरकार ने बड़े प्रयास करे हैं, सरकार ने बड़ी कोशिशें करी है और आज से नहीं, जब से भारत आजाद हुआ है तब से सरकारों ने बड़ी कोशिश करी है, भूमि सुधार कानूनों के द्वारा कोशिश करी, बड़े सामाजिक आर्थिक कानून ला करके सरकार ने कोशिश करी, परंतु उसके बावजूद भी अभी तक भी जो निजी व्यापारी है, जैसे कोई साहूकार हो गया, ग्रामीण राजनीतिक सामंत, देखो ग्रामीण इलाकों में रहने वाला जिसका राजनीति में दबदबा, सामंत मतलब जिसका बड़ी बड़ी जमीनें हैं, जो जमींदार है उनका दबदबा रहा है, बड़े व्यापारियों का दबदबा रहा है, अमीर किसानों का दबदबा रहा है, मतलब सरकार का इतना हस्तक्षेप करने के बावजूद भी अभी जो दबदबा है इन्हीं लोगों का बना हुआ है। सरकारी संस्थाएं और सहकारिताएं सकल कृषि उत्पादन के मात्र 10% अंश के आदान प्रदान में सफल हो पा रही है, शेष अभी भी निजी व्यापारियों के हाथ में ही है। तो सरकारी संस्थाएं और सहकारिताएं जितना भी कृषि का उत्पादन हो रहा है उसमें से सिर्फ और सिर्फ 10% में ही आदान प्रदान में भूमिका निभा रही है, बाकी तो सारा जो है निजी व्यापारियों के द्वारा ही चल रहा है। मतलब सरकार को और थोड़े से एफर्ट्स बढ़ाने चाहिए, सरकार को और थोड़ा हस्तक्षेप करना चाहिए और किसानों की स्थिति को और बेहतर बनाने का काम करना चाहिए। नोट, कुछ विद्वानों का कहना है कि किसानों की आय बढ़ाने के लिए कृषि का व्यवसायीकरण हो, बशर्त कि इसमें सरकार की मध्यस्थता ना हो। अब देखिए, कुछ विद्वानों का यह कहना है कि अगर हमें किसानों की आय बढ़ानी है, अगर हम चाहते हैं कि किसानों की इनकम बढ़े, तो कृषि का क्या हो, व्यवसायीकरण हो। व्यवसायीकरण का मतलब है कॉमर्शियलाइजेशन होना। मतलब एक तो क्या है, किसान ज्यादा से ज्यादा वह सामान उगाए जो क्या हो, बेचने वाले, मतलब बेचेगा तो वो सब कुछ ही, पर जो फैक्ट्रियों में जाने वाले हो, जैसे गन्ने का उत्पादन करें, जिनमें अच्छा खासा जो आप कह सकते हैं जो अमाउंट जो मिलता है किसान को वो अच्छा खासा मिले, तो ऐसी चीजों को उगाए। व्यवसायीकरण हो, डायरेक्ट कंपनियां किसानों से डील करें कि साहब ये सारा प्रोडक्ट आप हमें बेच दीजिएगा, हम आपकी मदद कर देंगे, इस प्रकार से ये सारा काम होना चाहिए। बट बस इसमें शर्त इतनी सी है कि सरकार जो है उसकी मध्यस्थता ना हो, सरकार का जो हस्तक्षेप है वो कम हो, ऐसा कुछ विद्वानों का मानना है। पर अपन एक व्यक्तिगत दृष्टि से देखते हैं तो अपन मानते हैं कि सरकार का थोड़ा बहुत हस्तक्षेप जरूरी भी है। बाकी हर सबकी अपनी अपनी एक राय होती है, कोई मानता है कोई नहीं मानता, तो अपन इस विचार से भी सहमत है और दूसरे विचारों से भी सहमत है। <coughs> चलिए अब बात करते हैं वैकल्पिक क्रय विक्रय माध्यमों का। देखिए अब जो वैकल्पिक जो क्रय विक्रय के माध्यम है, क्रय विक्रय के माध्यम मतलब खरीदने बेचने के जो माध्यम है, उनकी भी क्या हुई है, शुरुआत हुई है। जैसे एक तो अभी अपन चर्चा कर ही रहे थे वैकल्पिक, इसके अलावा कौन-कौन से क्रय विक्रय के माध्यम हो सकते हैं उनको देखते हैं। अब ये बात सभी अनुभव कर रहे हैं कि यदि किसान स्वयं ही उपभोक्ता को अपना उत्पादन बेच सके तो उसे अधिक आय प्राप्त होगी। अब ये बात सभी मानते हैं कि देखो साहब हो क्या रहा है, ये किसान है फार्मर, ये व्यापारी है ट्रेडर, और ये है उपभोक्ता कंज्यूमर। फार्मर इसको बेच रहा है और ये इसको बेच रहा है, फार्मर इसको बेच रहा है और ये इसको बेच रहा है, और सभी मानते हैं कि अगर ये डायरेक्ट इसको बेच देगा तो देखो एक तो क्या होगा, इसको भी फायदा होगा क्योंकि ये बीच में लूट रहा है, ये मध्यस्थता कर रहा है, और इसको भी, किसान को भी फायदा होगा। क्यों होगा? क्योंकि डायरेक्ट इससे जो भी लेना होगा वो ले सकता है।
पंजाब, हरियाणा, राजस्थान में अपनी मंडी, पुणे के हाट प्रसार मंडी, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की राय बुथा रायथुबाज नामक फल सब्जी मंडियां तथा तमिलनाडु की उझावर मंडी के कृषक बाजार इस प्रकार से विकसित हो रहे वैकल्पिक क्रय विक्रय माध्यम के कुछ उदाहरण हैं। तो ये जितनी भी मंडियों के नाम बताए गए हैं आप लोगों को, यहाँ पर डायरेक्ट खुद किसान अपनी दुकानें लगाते हैं <coughs> और लोगों को लोग डायरेक्ट वहाँ पर आते हैं और लोग सामान खरीद करके लेकर के जाते हैं। तो ये डायरेक्ट एक ऐसा माध्यम है। यही नहीं, अनेक राष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय त्वरित खाद्य पदार्थ फास्ट फूड बनाने वाली कंपनियां भी अब किसानों के साथ कृषि उत्पाद की खेती, फल सब्जियों के लिए उत्पादकों से अनुबंध कर रही है। <coughs> अब जो फास्ट फूड बनाने वाली कंपनियां हैं, ठीक है ना, बहुराष्ट्रीय जो कंपनियां हैं जो फास्ट फूड बनाने का काम करती है, तो वो भी क्या कर रही हैं, वो भी किसानों से अब एग्रीमेंट कर रही हैं। जैसे मैं आपको उदाहरण देता हूं, जैसे टोमेटो सॉस हो गया, टोमेटो के लिए टमाटर बहुत सारा चाहिए, तो अब उन्होंने क्या करा, एक गांव के जितने भी 20-40 किसान हैं उन सबसे क्या कर लिया, एक एग्रीमेंट साइन कर लिया कि साहब आपके यहाँ पे जितना भी टमाटर उगता है ना वो सारा का सारा आप हमारी कंपनी को भेज दिया करो, हमारा कंपनी का ट्रैक्टर यहाँ पर आएगा, आप उसमें लोड कर देना, वो ले जाएगा, ठीक है, और आपका जो भी पेमेंट होगा हम आपको पेमेंट कर देंगे। तो एक समझौता हो गया। अब इससे फायदा दोनों को है, किसान को फायदा यह है कि अब वो बेफिक्र हो गया, अब उसको किसी बात की चिंता नहीं है बेचने वेचने की नहीं, उसने पूरा साइन कर लिया कि हाँ भैया अपन को इतना पेमेंट मिलेगा और अपन को ये सामान दे देना है। कंपनी वाला इसलिए निश्चित हो गया कि साहब अब अपन को हर जगह भटकना नहीं है, हर जगह भटकना नहीं है, किसानों से बात कर ली, वो सारा माल भेज देंगे। इसके अलावा क्या है, बड़ी कंपनियां हैं, खूब पैसा उनके पास है, तो वो किसानों की मदद भी कर देते हैं किसी प्रकार से बीज दिलाने में, बेहतर क्वालिटी की टेक्नोलॉजी दिलाने में। तो इस प्रकार से किसानों को भी फायदा हो रहा है और किसको फायदा हो रहा है, कंपनी को भी फायदा हो रहा है। और ये जो कंपनियां हैं, ये बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं, इनके पास कोल्ड स्टोरेज हाउस की कोई कमी नहीं है, भंडारण की कोई कमी नहीं है, वो कहीं पर भी रख सकते हैं, खूब अच्छी सुविधा उनके पास है। तो इससे जो किसान का जो माल खराब होता था वो भी नहीं होगा। इसके अलावा एक उदाहरण आप देख लीजिए, जैसे जो टोमेटो चिप्स बनती है, ठीक है, जो आलू की, सॉरी पोटैटो जो चिप्स बनती है, पोटैटो चिप्स जो बन रही है, आलू की जो चिप्स बन रही है, अब आलू के लिए भी इस प्रकार से किसानों के साथ व्यापार हो सकता है। तो इस प्रकार से डायरेक्ट मतलब जो बड़ी कंपनियां हैं वो डायरेक्ट क्या है, किसानों से डील कर ले, तो बीच में जो इनके बीच में आ रहा था वो हट जाएगा और डायरेक्ट किसान और बड़ी कंपनियां साथ मिलकर काम करेगी। ये किसानों को उचित बीज तथा अन्य आगत तो उपलब्ध कराती हैं, उन्हें पूर्व निर्धारित कीमतों पर माल खरीदने का आश्वासन भी देती है। ये किसानों को उचित बीज, ये जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, अच्छी क्वालिटी के जो बीज है वो, और अन्य आगत, आगत मतलब इनपुट, जो भी आपके उस खेती को करने में लगेगा वो सब उपलब्ध कराती है, ये तो देती है, इनमें तो मदद करती है। इसके साथ साथ पहले से ये कंपनियां क्या किसानों के साथ कीमतें तय कर लेती हैं कि साहब आपका जो, जैसे मान लीजिए जो टमाटर है ये हम लोग अस्सी रुपए किलो में खरीदेंगे, अब चाहे अब ये टमाटर चार महीने पांच महीने जब बाद भी जब भी उगेगा तब भी आएगा, उसके बाद चाहे कीमतें साठ हो रही हो पचास हो रही हो, कंपनी वाला आपको अस्सी के हिसाब से ही देके जाएगा। तो किसान भी क्या हो गया, एक प्रकार से निश्चित हो गया, चलो भैया <coughs> अस्सी के हिसाब से अपने टमाटर बिक जाएंगे। तो किसान को इस चीजों से काफी बेनिफिट होगा।
यह कहा जाता है कि ऐसी व्यवस्था किसानों की कीमत विषयक आशंकाओं और जोखिमों का निवारण करेगी, साथ ही इनसे कृषि पदार्थों के बाजारों का भी विस्तार होगा। तो ये कहा जाता है कि अगर ऐसी व्यवस्था है किसानों को जो कीमत को लेकर के जो आशंकाएं रहती है और जो डर रहता है ना, उसको दूर कर देगी। यार कीमत बढ़ जाएगी, कीमत घट जाएगी, माल खराब हो गया तो सस्ते में बेचना पड़ेगा, कुछ भी नहीं। बस फैक्ट्री वाले ने कह रखा, कंपनी वाले ने, अंकल जी जिस दिन आपका सारा जो टमाटर है ये तैयार हो जाए फ़ोन मिला देना, मैं तीन चार ट्रैक्टर भेज दूंगा, उसमें भर देना, कुछ ही खराब अच्छा बुरा नहीं सब डाल देना आप तो, और वो फिर आकर के कोल्ड स्टोरेज में हो जाएंगे, सब ठीक हो जाएगा, आप तो मस्त रहो। तो अब वो चिंताएं खत्म हो गई, उसकी बड़ी चिंता जो थी वो खत्म हो गई। कृषि पदार्थों के बाजारों का भी विस्तार होगा और जो कृषि से बनने वाले जो पदार्थ हैं उनका बाजारों में विस्तार होगा। 2020 में भारतीय संसद ने तीन कृषि विपणन प्रणाली के सुधार के लिए तीन कानून पारित किए थे। तो 2020 में भारतीय संसद ने तीन कानून पारित किए थे। उत्पादक गतिविधियों का विविधीकरण। अब जो उत्पादक जो गतिविधि है ना, उसका विविधीकरण, विविधीकरण का मतलब होता है बेटा डाइवर्सिफिकेशन, मतलब अलग अलग। देखो एक क्या होता है, जीवन का भी ये मूल मंत्र है कि अगर हम लोग एक ही स्थान पर रहें, एक ही पर फोकस करें, देखो दोनों बातें हैं। कभी कभार जीवन में ये चीज कही जाती है कि आप एक लक्ष्य जीवन में सोच लीजिए और उस पर टारगेट रखिए, उसको पाने की इच्छा रहनी चाहिए, बहुत अच्छी बात है। पर हमेशा ये बात भी कही जाती है कि आपको एक बैकअप भी लेकर के चलना चाहिए। अगर ये नहीं हुआ तो फिर हम क्या करेंगे, क्योंकि जिंदगी भर तो हम किसी के लिए जीवन खराब नहीं कर सकते ना भाई। भैया आज मैं ये कहूं कि नहीं साहब मैं तो आईएएस ही बनूंगा, आईएएस के अलावा कोई दूसरी नौकरी ही नहीं करूंगा, तो फिर क्या जब तक आईएएस नहीं बनेंगे तो क्या जैसे जीवन में बस यूं बेरोजगार थोड़ी घूमेंगे? कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना, कुछ तो दूसरा ऑप्शन रखना पड़ेगा। तो वो दूसरा ऑप्शन क्या है? ठीक है, ऑप्शन बी क्या है? ऑप्शन ए तो चलो आईएएस है, पर ऑप्शन बी क्या है? कुछ ना कुछ तो हमें आना चाहिए, दूसरा काम तो हमें आना चाहिए। तो जब हम लोग ये कहते हैं कि एक जगह आपका कंसंट्रेशन फोकस होना चाहिए, इसका अर्थ ये है कि अगर आप अब भी ये सोच रहे हैं कि साहब मैं तीन साल तक तो जीवन में यूपीएससी को दूंगा, हाँ तो तीन साल तो आप इधर उधर किधर ही मत देखिए, पर उस तीन साल में अगर नहीं होता है तो फिर हम क्या करेंगे, फिर हमारा दूसरा ऑप्शन क्या होगा, वो हमारे जीवन में होना चाहिए ना। इसी प्रकार से जो किसान है वो किसान खेती खेती कर रहा है और जो खेती बाड़ी कर रहा है, कृषि का काम कर रहा है, वह मानसून पर निर्भर है। अगर वो फसल खराब हो गई तो पूरी तरीके से बर्बाद हो जाओगे, फसल ठीक हो गई तो अच्छा जीवन चलता रहेगा। तो जरूरत है कि खेती के अलावा भी कहीं ना कहीं वो उत्पादक और उन चीजों में इन्वॉल्व हो जिससे कि उसकी जो एक निश्चित आय है वो बनी रहे और उसका जीवन जो है वो बेहतर तरीके से चलता रहे। तो उत्पादक जो गतिविधियां है उनका विविधीकरण करना, उनका डाइवर्सिफिकेशन करना, अलग-अलग जो गतिविधियां है वो करना।
विविधीकरण के दो पहलू है। एक पहलू तो फसलों के उत्पादन की प्रणाली में परिवर्तन से संबंधित है। तो विविधीकरण के दो पहलू है, पहला तो फसलों के उत्पादन की जो प्रणाली है, जो सिस्टम है, उसमें परिवर्तन करना, उसमें चेंज करना। दूसरा है श्रम शक्ति को खेती से हटाकर अन्य संबंधित कार्यों जैसे पशुपालन, मुर्गी, मत्स्य पालन आदि तथा गैर कृषि क्षेत्र में लगाना। और दूसरा क्या है, ये जो श्रम शक्ति है जो खेतीबाड़ी में काम कर रही है, इसको खेतीबाड़ी से हटाकर करके क्या करना, दूसरे कामों में लगा देना, पशुपालन में, मुर्गियों के पालन में, मत्स्य पालन में, इनमें लगा देना, या बाकी जो गैर कृषि क्षेत्र वाले हैं उसमें लगा देना, उनमें इन्वॉल्व कर देना। विविधीकरण की आवश्यकता है क्योंकि सिर्फ खेती के आधार पर आजीविका कमाने में जोखिम बहुत अधिक होता है। तो देखिए विविधीकरण की, डाइवर्सिफिकेशन की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। क्यों आवश्यकता है? क्योंकि खेती में आजीविका कमाने में बहुत ज्यादा जोखिम होता है, बहुत ज्यादा खतरा होता है। क्योंकि देखो आप पूर्ण रूप से क्या हो, खेती पर ही निर्भर हो, एग्रीकल्चर पर आप पूरी तरीके से निर्भर हो, और वो जोखिम भरा काम है। खेती बाड़ी वाला जो काम है वो जोखिम भरा का-, वाला काम है। कभी फसल खराब हो गई, सब कुछ खराब हो गया, ठीक है ना, कभी बाढ़ आ गई खराब हो गया, सूखा पड़ गया खराब हो गया, तो बड़ा जोखिम वाला काम है। तो इसलिए हम लोगों को क्या है, दूसरा कुछ ना कुछ तो ऑप्शन रखना चाहिए जिससे हमारा जो जीवन है वो चलता रहे। ऐसा ही आप लोगों के साथ है। आज आप सोचो यूपीएससी करेंगे, यूपीएससी के अलावा कुछ भी नहीं, तो भाई यूपीएससी के ठीक है, बहुत बढ़िया बात है, पर आप अपने जी-, जीवन का, आप अपने डेली दिन का 3-4 घंटा ऐसे काम को भी दीजिए कि अगर यूपीएससी नहीं निकला तो फिर ये कर लेंगे भैया, फिर ये कर लेंगे, यूपीएससी निकल गया तो very well and good, but नहीं निकला तो अपन ये वाला काम करेंगे। ऑप्शन बी हमेशा हमारे पास जीवन में होना चाहिए। देखिए बच्चों, मैं हमेशा जिंदगी का एक पर्सनल अनुभव के साथ कहता हूं कि ना तो हमें कभी किसी व्यक्ति पर इतना निर्भर होना है कि साहब हम वो चला गया तो सब कुछ चला गया, बिल्कुल भी नहीं बेटा। ना हमें कभी किसी वस्तु पर इतना निर्भर होना है, ना कभी किसी एक ऑप्शन पर इतना निर्भर होना है कि नहीं साहब ये नहीं तो कुछ भी नहीं, ऐसी बात नहीं है, ऐसा नहीं। जीवन में हर जगह हम ये सोच सकते हैं कि बस अपन अकेले हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं, ये ऑप्शन नहीं आया तो ये कर लेंगे, ये व्यक्ति चला गया तो कोई बात नहीं। हम, हमें किसी पर निर्भर नहीं रहना है, हमें कभी किसी पर जीवन पर बोझ नहीं बनना है। जो हमारे साथ जीवन में खुशी-खुशी रहना चाहता है, जो खुशी-खुशी जो व्यक्ति हमारे साथ रह सकता है वो रहे, और जो हमें बोझ समझते हैं वो हमें छोड़ करके जाए, हमें बड़ी प्रसन्नता होगी। हमें कभी ऐसा नहीं कि नहीं यार वो चला गया, वो होता तो ऐसा होता, जो होता है अच्छा होता है। और मैं जीवन का एक बात आपको कह दूं कि जो व्यक्ति हमें चाहते हैं, जिनके हम बड़े करीब हैं, अगर हम में हजारों कमियां भी हुई ना तो भी वो व्यक्ति साथ देंगे। और जिनको हमसे किनारा करना होता है ना बच्चों, वो छोटी सी मिस्टेक भी हो या ना हो तो भी हमसे किनारा कर लेंगे।
तो इसलिए हम क्यों किसी व्यक्ति पर निर्भर है, क्यों हम किसी यही बोले कि नहीं साहब मैं तो यूपीएससी करूंगा, यूपीएससी के अलावा नहीं। क्यों भैया, यूपीएससी के अलावा बाकी सारे काम क्या अपमानजनक काम है क्या? वो भी तो काम है, वो भी तो काम है ना। और जीवन में अभी तो आप क्या हो, बचपन में हो, पर धीरे धीरे जैसे बड़े हो गए, पैसे कमाने की बात आएगी, फिर लगेगा यार थोड़ा बहुत कुछ काम धंधा कर लेते हैं। तो ऑप्शन हमेशा जीवन में रखिएगा, बस मैं इतना सा आप लोगों को कहना चाहता हूँ। अतः विविधीकरण द्वारा हम न केवल खेती से जोखिम को कम करने में सफल होंगे, बल्कि ग्रामीण जन समुदाय को उत्पादक और वैकल्पिक धारणीय आजीविका के अवसर भी उपलब्ध हो पाएंगे। तो विविधीकरण के द्वारा हम खेती का से जो जोखिम है उसको तो कम करेंगे, उसमें तो सफल होंगे सो होंगे, बल्कि उसके साथ साथ जो ग्रामीण जन समुदाय है उसको और भी ज्यादा उत्पादक बनाएंगे, ज्यादा प्रोडक्टिव बनाएंगे। और जो वैकल्पिक है, मतलब कोई जो दूसरा ऑप्शन है धारणीय आजीविका के, धारणीय आजीविका का मतलब क्या है, जो आजीविका जिससे चलती रहे, ऐसे काम जिससे पैसा आना रुके नहीं, वो चलता रहेगा, तो हमारी आजीविका, हमारी जो लाइफ है वो भी चलती रहेगी। और जब हमारी लाइफ चलती रहेगी तो सब कुछ बढ़िया है, कोई चिंता वाली बात है ही नहीं। देश में अधिकांश कृषि रोजगार खरीफ की फसल से जुड़ा रहता है, किंतु रबी की फसल के मौसम में तो जहां पर्याप्त सिंचाई सुविधा नहीं है उन क्षेत्रों में लाभप्रद रोजगार दुर्लभ हो जाता है। तो अधिकांश जो कृषि है वो खरीफ की फसल से जुड़ा हुआ, किससे जुड़ा हुआ बच्चों? खरीफ की फसल से जुड़ा हुआ है। पर रबी की फसल के मौसम में तो जहां पर्याप्त सिंचाई सुविधा उपलब्ध नहीं होती है तो वहां उन क्षेत्रों में लाभप्रद रोजगार दुर्लभ नहीं होते। पर जो रबी की है, जो रबी वाली जो फसलें हैं उनमें ज़्यादा अच्छी सिंचाई उपलब्ध नहीं होती है। जब नहीं होती है तो वहां ज़्यादा लाभप्रद वाले रोजगार दुर्लभ होते हैं, मतलब बहुत कम होते हैं, तो मतलब लोग बेरोजगार हैं उस समय। अतः जरूरत संबंध गतिविधियों, गैर कृषि रोजगार तथा नए वैकल्पिक आजीविकों स्रोतों के विकास पर ध्यान देने की जरूरत है। तो जरूरत जो संबंध गतिविधि है वो गैर कृषि के जो रोजगार है, नए कोई दूसरे आजीविका के स्रोत है, हमें उस पर ध्यान देने की जरूरत है। कृषि क्षेत्र में तो पहले से ही बहुत पहुंचे, बहुत बड़ी जनसंख्या आज भी कृषि पर निर्भर है। आज भी नाना करते 55 से 60% जो जनसंख्या है वो किस पर निर्भर है? कृषि पर निर्भर है, एग्रीकल्चर पर निर्भर है। गैर कृषि अर्थतंत्र में अनेक घटक होते हैं। जो गैर कृषि अर्थतंत्र है जिसमें कृषि की बात नहीं, कृषि के अलावा जो बाकी काम है उसमें बहुत सारे घटक होते हैं, बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं। गतिशील उपघटकों में कृषि प्रसंस्करण उद्योग, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, चर्म उद्योग, पर्यटन उद्योग आदि सम्मिलित है। तो आप जो एग्रीकल्चर प्रोसेसिंग इंडस्ट्री हो जाएगी, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री हो जाएगी, चर्म उद्योग के काम है, पर्यटन उद्योग के काम है, ये सारे सम्मिलित हैं। हम परंपरागत गृह उद्योगों को रख सकते हैं, जैसे मिट्टी के बर्तन बनाना, शिल्प कलाएं, हथकरघा, ये भी सारे काम हो सकते हैं। अब देखिए, अब अपन आ जाते हैं एक एक टॉपिक पे। सबसे पहले जैसे देखिए पशुपालन। भारत के किसान समुदाय प्राय मिश्रित कृषि पशुधन व्यवस्था का अनुसरण करते हैं। तो देखिए ज्यादातर जो किसान है ना, उनके घर में क्या होगा, खेती बाड़ी तो करेंगे सो करेंगे, उसके साथ साथ उनके पास क्या होंगे, पशु भी होंगे, मुर्गी भी होंगी, एक दो अलग अलग जो जानवर है वो भी होंगे, बकरी भी होंगी, ठीक है, ये ज्यादातर जो जानवर है वो उनके पास होते हैं।
इसमें गाय, भैंस, बकरियाँ, मुर्गी, बतख आदि बहुत आयत में पाई जाने वाली प्रजातियाँ हैं। मवेशियों के पालन से परिवार की आय में अधिक स्थिरता आती है। तो गाय, भैंस, बकरियाँ, मुर्गी, बतख ऐसे जो जानवर हैं वो बहुत ज्यादा पाए जाते हैं। और इन मवेशियों का मतलब ये जो जानवरों की बात हो रही है, इनके पालन से जो परिवार की आय है उसमें क्या होती है, स्थिरता आती है, स्टेबिलिटी आती है। जैसे अब गाय है, गाय है, भैंस है, तो इससे क्या हुआ, जो दूध हुआ है उस दूध को बेच कर करके जो है अच्छा खासी आपकी आजीविका चल सकती है, अच्छी खासी जो लाइफ है वो चल सकती है। तो आय में क्या होती है, स्थिरता आती है, आय में एक स्टेबिलिटी है वो आती है। साथ ही खाद्य सुरक्षा, परिवहन, ईंधन, पोषण आदि की व्यवस्था भी परिवार की अन्य खाद्य उत्पादक गतिविधियों में अवरोध के बिना प्राप्त हो जाती है। तो खाद्य सुरक्षा मतलब खाने पीने की भी आपकी सिक्योरिटी हो जाती है, परिवहन, ईंधन, पोषण आदि की जो व्यवस्था भी परिवार की अन्य खाद्य उत्पादक गतिविधियाँ में अवरोध के बिना प्राप्त हो जाती है। मतलब ये जो खाद्य, अन्य खाद्य उत्पादक जो गतिविधियां उनके बिना हो जाती है। आज पशुपालन क्षेत्र देश के सात करोड़ छोटे व सीमांत किसानों और भूमिहीन श्रमिकों को आजीविका कमाने के वैकल्पिक साधन सुलभ करा रहा है। तो आज पशु का पालन जो क्षेत्र है, सात करोड़ जो छोटे बड़े जो किसान हैं, छोटे और जो मध्यम किसान हैं वो, और जो ऐसे श्रमिक, ऐसे मजदूर जिनके पास जमीनें नहीं है, उनकी आजीविका का साधन बना हुआ है। इस क्षेत्र में महिलाएँ भी बहुत बड़ी संख्या में रोजगार पा रही है। इसमें सबसे बड़ा अंश अट्ठावन प्रतिशत तो मुर्गियों का है। <laughs> अन्य पशुओं में ऊंट, गधे, घोड़े आते हैं। सबसे निम्न स्तर जो सबसे कम रखे जाते हैं वो खच्चर और टट्टुओं का है। ठीक है, 2019 में भारत में 303 मिलियन मवेशी थे, उनमें से 110 मिलियन भैंसें थी। ठीक है, तो 303 मिलियन जो थे मवेशी, मतलब 303 मिलियन जानवर भारत में थे, जिसमें से 110 जो है वो भैंसें थी। 110 मिलियन बेटा, 110 नहीं। पिछले तीन दशकों में भारत के डेयरी उद्योग ने बहुत शानदार प्रगति दिखाई है। उन्नीस सौ इक्यावन से 2016 की अवधि में देश में दुग्ध उत्पादन लगभग 10 गुना बढ़ा, बढ़ गया है। तो पिछले दशकों में अगर आप देखेंगे जो डेयरी उत्पादन है, जो दूध का उद्योग है, दूध उत्पादन का जो उद्योग है, उसमें बढ़ोतरी हुई है, 10 गुना तक जो है बढ़ोतरी हुई है। इसका मुख्य श्रेय ऑपरेशन फ्लड दूध की बाढ़, ये एक ऐसी प्रणाली है जिसके अंतर्गत सभी किसान अपना विक्रय योग्य दूध एकत्रित कर उसकी गुणवत्ता के अनुसार, अनुसार प्रसंस्करण करते हैं और फिर उसे शहरी केंद्रों में सहकारिताओं के माध्यम से बेचा जाता है। तो देखिए ऑपरेशन फ्लड या जो दूध की बाढ़ जिसको हम लोग कह रहे हैं, आप सभी अच्छे जानते हैं श्वेत क्रांति के बारे में, जो कि गुजरात के आनंद से शुरू हुई थी। ठीक है, तो एक्चुअल में इसमें होता क्या है, जैसे आसपास के जो भी किसान या जो भी जिनके पास भी गाय, जो भी जानवर है, जो दूध है, तो वो दूध क्या है एक एक जगह जमा करा दिया जाता है, वो उनको पेमेंट कर देते हैं, फिर वो सारा एक जगह सही से प्योरीफाई होकर के पैकेट्स में पैक होकर के सारी जगह पहुँच जाता है। तो इससे क्या हुआ, किसानों को एक फिक्स्ड इनकम का जो सोर्स है वो मिल चुका था कि अपना दूध वहाँ पर बेचो और वहाँ से पैसा ले लो। ठीक है, अब उनको डोर टू डोर जा करके बेच करके आना कि ये जो सारी झंझटबाजी थी वो सारी खत्म हो गई। और लोगों के लिए ये फायदा हुआ कि दुकानों पर जाओ, पैकेट्स खरीदो, जीवन सफल है, <laughs> बढ़िया है, ठीक है ना।
अब मांस, अंडे, ऊन आदि भी उत्पादन क्षेत्र के विविधीकरण की दृष्टि से महत्वपूर्ण सह उत्पाद सिद्ध हो रहे हैं। <laughs> तो मांस बेच दिया गया, अंडे बेच दिए गए, ऊन बेच दी जाती है। गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब और राजस्थान ये प्रमुख वो राज्य हैं जहां पर दूध का उत्पादन बहुत ज्यादा होता है। अब आ जाइए मत्स्य पालन। मत्स्य पालन का मतलब है मछलियों का पालन। तो पशुपालन में देख लिया, अब मत्स्य पालन देख लेते हैं। मछुआरों के समुदाय तो प्रत्येक जलागार को माँ या दाता मानते हैं। सागर, महासागर, सरिताएं, झीलें, प्राकृतिक तालाब, प्रवाह आदि सभी जलागार मछुआरों के समाज के लिए निश्चित जीवन दीपक स्रोत बन जाते हैं। अब जो मछुआरा का जो समुदाय है, जो मछलियों को पकड़ने का काम करते हैं, वो तो जितने भी जहां पर जल इकट्ठा होता है उन सबको क्या है, माँ मानते हैं या दाता मानते हैं, क्योंकि माँ क्या होती है, देने वाली होती है। तो ये जितने भी जलागार है उनमें क्या होंगी, मछलियाँ होंगी, मतलब ये जल से ही हमें मछलियाँ मिल रही है और हमारा आजीवन, हमारी आजीविका चल रही है। देने वाला दाता मानते हैं, माँ मानते हैं। ओके, अब चाहे वो सागर, महासागर हो, सरिता में तो कोई छोटी छोटी नदियों की जो आकर के मिलती है वो हो गई, कोई झील हो गई, प्राकृतिक तालाब हो गया, कोई कहीं से कोई प्रवाह आ रहा है पानी का, ये सब कुछ ये मछुआरों के लिए क्या है, एक जीवन दीपक स्रोत बन जाते हैं। भारत में बजटीय प्रावधानों में वृद्धि, मत्स्य पालन एवं जल कृषि में नवीन प्रौद्योगिकी के प्रवेश के बाद से मत्स्य उद्योग ने विकास की नई मंजिलें तय करी है। तो बजटीय प्रावधान जो है उसमें सरकार ने वृद्धि करी है और नई टेक्नोलॉजी आने से जो है मत्स्य पालन है इसमें अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई है। आजकल देश के समस्त मत्स्य उत्पादन का पैंसठ प्रतिशत अंतर्वर्ती क्षेत्रों तथा पैंतीस प्रतिशत महासागरीय क्षेत्रों से प्राप्त हो रहा है। यह मत्स्य उत्पादन सकल घरेलू उत्पाद का जीरो दशमलव नौ प्रतिशत है। अंतर्वर्ती क्षेत्र का मतलब है इनलैंड वाटरवेज बेटा। इनलैंड वाटरवेज का मतलब होता है, देखो एक तो क्या है, सागर है, ठीक है, सागर है वो, वो तो पूरा, और एक हमारे देश के अंदर जैसे कहीं नदी हो गया, कहीं कोई तालाब हो गया, कहीं झील हो गया वो, तो ये जो अंतर्वर्ती है ये इनलैंड के लिए मतलब हमारे देश की सीमा के अंदर अंदर है। और बाकी सागर का कितना है, महासागर का पैंतीस प्रतिशत है, पैंसठ प्रतिशत जो व्यापार हो रहा है वो हमारे देश के अंदर अंदर की जो सीमा में जो नदियां हैं, सरिता है, झील है, इन सबसे हो रहा है। और हमारे टोटल सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का कितना परसेंट है, ये जीरो दशमलव नौ परसेंट है। मत्स्य उत्पादकों में प्रमुख राज्य कौन से? पश्चिम बंगाल है, केरल है, गुजरात है, महाराष्ट्र है और तमिलनाडु है। मछुआरों के परिवारों का एक बड़ा हिस्सा निर्धन है। तो जो मछुआरे होते हैं, जो मछलियों को पकड़ने का काम करते हैं, उनका एक बड़ा हिस्सा क्या है, निर्धन है, गरीब है। इस वर्ग में व्याप्त निम्न रोजगार है, मतलब रोजगार कम है इन लोगों के पास। निम्न प्रति व्यक्ति आय है, मतलब हर व्यक्ति की जो इनकम होती है वो बहुत कम होती है। अन्य कार्यों की ओर श्रम के प्रवाह का अभाव, और जो परिवार के जो लोग होते हैं वो सारे के सारे क्या है, मछलियों को पकड़ने का ही काम करते हैं। दूसरी तरफ किसी दूसरे काम की तरफ उनका प्रवाह नहीं है, जिससे कि दूसरा काम करेंगे तो उनका इनकम का सोर्स बढ़े। उच्च निरक्षरता दर है, मतलब जो पढ़ा लिखा है वो बहुत कम है, मतलब अशिक्षा का जो स्तर है वो बहुत ज्यादा है। गंभीर ऋणग्रस्तता है, गंभीर ऋणग्रस्तता का मतलब क्या है, बहुत भयंकर कर्ज जाल में फंसे हुए हैं, खूब कर्जा इन लोगों ने ले रखा है। इन मछुआरा समुदाय से आजकल जूझ रहे हैं, ये सारी समस्याओं से मछुआरा समुदाय जूझ रहा है। यद्यपि महिलाएं पकड़ने के काम में नहीं लगी, पर 60% निर्यात और 40% आंतरिक मत्स्य व्यापार का संचालन उन्हीं के हाथों में होता है।
जो महिला है वो मछलियों को पकड़ने का काम नहीं कर रही है, पर फिर भी जो व्यापार कर रही है वो ज्यादातर कौन कर रही है, महिलाएं कर रही हैं। साठ प्रतिशत जो निर्यात होता है उसमें महिलाओं का योगदान है और चालीस प्रतिशत जो आंतरिक व्यापार होता है <coughs> उसमें भी महिलाओं का ही योगदान है। विपणन के लिए आवश्यक पूंजी जुटाने में मछुआरा समुदायों की महिलाओं की सहायता के लिए सहकारिता और स्वयं सहायता समूह के माध्यम से साख सुविधाओं का विस्तार किए जाने की आवश्यकता अब अनुभव हो रही है। तो विपणन के लिए, मार्केटिंग के लिए, पूंजी जुटाने के लिए जो पैसा जुटाना पड़ता है, पैसा इकट्ठा करना पड़ता है, उसमें महिलाओं की सहायता के लिए और सहकारिता और स्वयं सहायता समूह के माध्यम से पूंजी उपलब्ध कराई जाए, ये अब जरूरत महसूस हो रही है। मछली पालन में पहले से ही पर्याप्त वृद्धि हो चुकी है, तथापि मछली पालन के आधिक्य से संबंधित प्रदूषण की समस्या को नियमित और नियंत्रित करना आवश्यक है। तो मछली पालन में पहले से पर्याप्त वृद्धि हो चुकी है, जितनी होनी चाहिए तो उससे ज़्यादा ही हो चुकी है। और मछली पालन के आधिक्य से, ठीक है, अगर मछली पालन ज़्यादा होगा तो उससे जो प्रदूषण की समस्या को नियमित करना और नियंत्रित करना जरूरी है। मछुआरा समुदाय के कल्याण कार्यों की इस प्रकार पूर्ण रचना करनी होगी कि उनके लाभ दीर्घकालिक हो और उनकी आजीविका का साधन बन सके। तो मछुआरा समुदाय का अगर हमें कल्याण करना है तो ऐसा हमें स्ट्रक्चर तैयार करना होगा जिससे कि उनके जो लाभ हो, जो उनको फायदे हो, वो दीर्घकालिक हो, मतलब लंबे समय तक हो, और उनकी आजीविका का साधन बन सके, मतलब लंबे समय तक उनकी जो लाइवलीहुड है वो चल सके, उनके पास एक अच्छी इनकम का सोर्स बन सके। फिर आ जाइए उद्यान विज्ञान, या जिसको हम क्या कहते हैं, बागवानी। फल, सब्जियां, रेशेदार फसलें, औषधीय तथा सुगंधित पौधे, मसाले, चाय, कॉफी इत्यादि। तो हमारा देश तो हर चीज़ में विविधताओं से भरा हुआ है, ठीक है, चाहे किसी भी चीज़ का उदाहरण ले लीजिए, सामाजिक, राजनीतिक, ठीक है, अब यहाँ पे विविधता, जैव विविधताओं में भी देख लीजिए, फल फूल सब्जियों में भी देख लीजिए, तो खूब हमारे पास तो विविधताएं बहुत सारी हैं। भारत में बागवानी क्षेत्र के समस्त कृषि उत्पाद का लगभग एक तिहाई और सकल घरेलू उत्पाद का छह प्रतिशत है। तो भारत में जो बागवानी क्षेत्र है, समस्त जो कृषि उत्पाद है, मतलब जितने भी जो कृषि के उत्पाद हैं, अगर उसका टोटल देखें तो लगभग एक तिहाई है। मतलब आप ये मान लीजिए टोटल जैसे ये कृषि है तो इसका जो एक तिहाई पार्ट है वो कौन से है, बागवानी के हैं। और हमारे सकल घरेलू उत्पाद में कितना कंट्रीब्यूशन है, छह प्रतिशत का, सिक्स परसेंट का कंट्रीब्यूशन है। भारत आम, केला, नारियल, काजू जैसे फलों और अनेक मसालों के उत्पादन में तो आज विश्व का अग्रणी देश माना जाता है। कुल मिलाकर फल सब्जियों के उत्पादन में हमारा विश्व में दूसरा स्थान है। तो देखिए आज इन सब चीजों में तो हम विश्व में अग्रणी माने ही गए, पर अगर टोटल पूरी फल और सब्जियों को मैं मिला ले तो हमारा विश्व में कौन सा स्थान है, दूसरा स्थान है हमारा। पुष्परोपण, पौधशाला की देखभाल, संकरण बीजों का उत्पादन, उत्तक संवर्धन, फल फूलों का संवर्धन और खाद्य प्रसंस्करण ग्रामीण महिलाओं के लिए अब अधिक आय वाले रोजगार बन गए। तो पुष्प रोपण, पुष्प को रोपना, पौधशाला की जो देखभाल, जो पौधे होते हैं उनकी देखभाल करना, संकर बीजों का उत्पादन, ये क्या है देखो बच्चों, इसको हाइब्रिड सीड कहा जाता है।
हाइब्रिड सीड कहा जाता है। क्या है ये चीज़? जैसे देखिए ये एक प्लांट है। अब आप सभी कक्षा 10 तक साइंस पढ़ करके आए होंगे और आपने देखा होगा कि प्लांटों में भी जनन होता है, ठीक है, जनन होता है, रिप्रोडक्शन का सिस्टम होता है। तो अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक मेल और फीमेल दोनों बीज है, इसमें भी है मेल और फीमेल। तो जैसे अपन क्या करते हैं, इसमें से जो मेल वाला है उसको बाहर निकाल देते हैं और इसका जो मेल वाला है वो इसके साथ क्या करवा देते हैं, इंजेक्ट करवा देते हैं, मतलब मिलवा देते हैं। तो यहाँ से फिर क्या होगा, यहाँ से जो इन दोनों के मिलने से एक जो नया बीज आएगा वो क्या है, हाइब्रिड है। इसकी अलग क्वालिटी थी, इसकी अलग क्वालिटी, अब इन दोनों से मिलकर के क्या है, वो नया है, वो हाइब्रिड बीज है, वो संकर बीज है, और उसको फिर उगाया जाता है। तो दोनों के गुणों वाला ही एक नया पौधा उगता है। ये जो काम है ये आज महिलाओं के लिए अब अधिक आय वाले रोजगार बन चुके हैं, ये सारे के सारे काम। बागवानी एक धारणीय रोजगार विकल्प के रूप में उभरा है और इसे महत्वपूर्ण प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। तो बागवानी क्या एक धारणीय रोजगार विकल्प है, मतलब ऐसा रोजगार है जो बना रहेगा। धारणीय का मतलब है सतत लगातार चलने वाला रोजगार, इसे और प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। बढ़ावा देने के लिए क्या करें, इनको बिजली प्रोवाइड कराई जानी चाहिए, शीतगृह कोल्ड स्टोरेज की जो व्यवस्था वो, विपणन माध्यमों का विकास होना चाहिए, लघु स्तरीय प्रसंस्करण इकाइयां है जो उसकी स्थापना हो, और प्रौद्योगिकी के उन्नयन और प्रसार के लिए आधारिक संरचनाओं में निवेश की आवश्यकता है। तो टेक्नोलॉजी में और बढ़ावा देने के लिए आधारिक जो संरचना है उनमें भी निवेश करने की आवश्यकता है। अन्य रोजगार आजीविका विकल्प, अब जो अन्य रोजगार या बाकी जो दूसरे विकल्प है वो कौन से हैं? सूचना प्रौद्योगिकी ने भारतीय अर्थव्यवस्था के अनेक क्षेत्रों में क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिए। तो जो सूचना प्रौद्योगिकी है, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, उसने भारत के कृषि क्षेत्र में बड़े परिवर्तन, क्रांतिकारी परिवर्तन लेकर के आई है। सूचनाओं और उपयुक्त सॉफ्टवेयर का प्रयोग कर सरकार सहज ही खाद्य असुरक्षा की आशंका वाले क्षेत्रों का समय रहते पूर्व अनुमान लगा सकती है। इस तरह से समाज ऐसी विपत्तियों की संभावनाओं को कम या पूरी तरह से समाप्त करने में सफल हो सकता है। तो अच्छे सॉफ्टवेयर <coughs> के मदद लेकर के सूचनाओं के साथ सरकार ये पता लगा सकती है कि हमारे कौन से इलाके में खाद्य असुरक्षा होने वाली है, मतलब कहाँ पर जो है फूड इनसिक्योरिटी होने वाली है, वहाँ पे खाना खत्म होने वाला है उन इलाकों में, ठीक है, तो वहाँ पर सरकार खाद्य सुरक्षा करा सके, ठीक है, वहाँ सामान पहुँचा सके। इन सारे अगर हमारे पास टेक्नोलॉजी होगी तो इन सब के द्वारा हम जो समस्याएं आ रही हैं उन समस्याओं से निपट सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। कृषि क्षेत्र में तो इसके विशेष योगदान हो सकते हैं। इस प्रौद्योगिकी के द्वारा उदयमान तकनीकों, कीमतों, मौसम तथा विभिन्न फसलों के लिए मृदा की दशाओं की उपयुक्तता की जानकारी का प्रसारण हो सकता है। अब क्या है, इस टेक्नोलॉजी का हम कृषि में तो बड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। मौसम का पहले पता लगा सकते हैं, ठीक है, मिट्टी का पता लगा सकते हैं, मिट्टी कैसी है, यहाँ पे क्या उगाना चाहिए क्या नहीं उगाना चाहिए, कैसा उत्पादन होगा कैसा नहीं होगा, इसका बड़ा प्रयोग हो सकता है। तो टेक्नोलॉजी का प्रयोग खेतीबाड़ी में होना चाहिए। अब आ जाइए धारणीय विकास और जैविक कृषि, ठीक है, धारणीय विकास और जैविक कृषि, अब ये क्या होती है? देखिए आप सभी बड़े अच्छे से जानते हैं कि हम लोग आज जो खा रहे हैं पी रहे हैं वो पूरा केमिकल वाली चीजें हैं, सारी केमिकल वाली चीजें हैं। और ये केमिकल क्या कर रहा है, हमारी बॉडी को बड़ा नुकसान दे रहा है, हमारी जमीन को खराब कर रहा है, हमारे शरीरों को खराब कर रहा है, हमारा जो भूमिगत जल का स्तर है उसको खराब कर रहा है। तो पूरी तरीके से ये क्या है, हमारे जीवन को खराब कर रहा है। और ये हुआ, शुरुआत कैसे हुई, जब हमारे देश में खाने का सामान की कमी पड़ने लगी थी, खाद्य संकट हमारे देश में आ गया था, तो हमने हरित क्रांति चलाई, ग्रीन रिवॉल्यूशन चलाया। और उस ग्रीन रिवॉल्यूशन में क्या था, एच वाई वी सीड्स मंगवाए गए, हाई यील्डिंग वेराइटी सीड्स, उच्च पैदावार वाले बीज, ऐसे बीज जिनसे ज़्यादा पैदावार होगी, और सच में पैदावार हुई। केमिकल वाले फर्टिलाइजर, ऐसी खाद मंगवाई गई जो केमिकल से, जो फैक्ट्रियों में तैयार हुए हैं वो मंगवाए गए। नहीं तो पहले हम लोग क्या गाय का गोबर का इस्तेमाल कर रहे थे। अगर किसी पेड़ पे, किसी फल पे, किसी पौधे पे कोई कीट जीव लग जाता है और वो पौधा खराब होता है तो पहले अपन नीम का पानी छिड़क रहे थे, पर अब केमिकल पेस्टिसाइड मंगवाए गए हैं, ऐसे कीटनाशक मंगवाए गए हैं जो कि फैक्ट्री में तैयार हो रहे हैं। इन सब के कारण हमारी जमीनें खराब होती हैं। हम उत्पादन तो बहुत सारा बढ़ा, नो डाउट, बट हुआ क्या, हमारे शरीरों में गई अनेकों बीमारियां हमारे शरीरों में। तो अब धीरे धीरे वापस से क्या हो रहा है, ये सवाल उठ रहा है कि जैविक कृषि होनी चाहिए, ऑर्गेनिक जो फार्मिंग है वो होनी चाहिए। जैविक कृषि या ऑर्गेनिक फार्मिंग का मतलब है बिना केमिकल फर्टिलाइजर, बिना केमिकल पेस्टिसाइड वाले इनका प्रयोग करे हुए खेतीबाड़ी होनी चाहिए। मतलब जैसे पहले हम लोग करा करते थे, भारत के लोग खेतीबाड़ी करा करते थे, ऐसी खेती होनी चाहिए जहां पर जीरो परसेंट केमिकल का इस्तेमाल होना चाहिए। हाँ, हो सकता है इससे एक बार उत्पादन थोड़ा धीरे हो, बट ये हमारे शरीर के लिए और पूरी मानव सभ्यता के लिए अच्छी बात है, सही होगा। और आज जैसे जैसे लोगों में रोग बढ़ते जा रहे हैं, जैसे जैसे लोगों में अब जानकारी बढ़ रही है कि नहीं साहब जैविक कृषि ज़्यादा बेहतर है, तो लोग उसको अपना रहे हैं, उसकी डिमांड कर रहे हैं। अगर भारत जैविक कृषि करता है तो पूरे वर्ल्ड में भारत जो है उन वर्ल्ड की डिमांड है वो पूरी करने में सक्षम होगा और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन भारत करेगा। अब ये बात भी ध्यान रखिएगा, भारत में सिक्किम एकमात्र ऐसा राज्य है जो पूर्ण रूप से जैविक कृषि या ऑर्गेनिक फार्मिंग करता है। वहां पर जीरो परसेंट केमिकल का यूज होता है, जीरो परसेंट, जीरो परसेंट यानी जीरो परसेंट। तो धारणीय विकास, अब धारणीय विकास क्या है? ऐसा विकास जो जीवन भर चलता रहे, सतत विकास। आप लोगों ने कक्षा दस में अर्थशास्त्र में पढ़ा था धारणीय विकास, कक्षा दस के भूगोल के संसाधन में विकास में आपने पढ़ा था सतत पोषणीय विकास। ऐसा विकास जो हमारे पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए, हमारी आज की आवश्यकताओं को पूरा करे और आने वाली जरूरतों को भी ध्यान में रखें हम लोग। अब आज हम लोग क्या कर रहे हैं, केमिकल फर्टिलाइजर डाल रहे हैं, उससे क्या हो रहा है, जमीन खराब होती जा रही है, फिर आने वाली पीढ़ियां क्या खाएंगी भैया। हम लोग पानी, उसमें इतना सिंचाई की जरूरत होती है, इतने पानी की, तो सारा पानी हम वहीं खर्च कर रहे हैं, कहाँ जाए। तो इसलिए ऐसी कृषि, ऐसी खेती करनी है जो धारणीय हो, जिसको पृथ्वी सहन कर सके, पृथ्वी खराब ना हो और आने वाले समय, आने वाली जनरेशंस के लिए भी रहे। तो यही हमारा टॉपिक है, धारणीय विकास और जैविक कृषि। कुछ वर्षों से रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों के हमारे स्वास्थ्य पर हो रहे हानिकारक प्रभावों के विषय में जागरूकता का प्रसार हुआ है। तो कुछ वर्षों में अगर हम देखें, जो रासायनिक उर्वरक है, मतलब जो फर्टिलाइजर है, कीटनाशक है, इनके हमारे स्वास्थ्य पर जो हानिकारक प्रभाव हो रहे हैं ना, इसके विषय में जागरूकता का प्रसार हुआ है। लोग जागरूक हुए हैं कि साहब ये जो हम केमिकल वाली चीजें खा रहे हैं ना, इससे हमारा शरीर खराब हुआ है। और अब आज आप देख लो, अगर आप कभी ऐसा तुलना होगी पहले के लोगों में अभी के लोगों में, तो वो यही बोलेंगे, अरे यार पहले जो खान पीन हुआ करता था ना भाई, आज नहीं है। आज तो ये मान लो कि सब में सुई लगा करके खिला रहा है। हाँ, ये भी, ये तो मतलब एक अलग ही ट्रेंड है।
मतलब सुई लगा लगा करके बेचा जा रहा है <coughs> जो कि बड़ी दुख की बात है, बड़ी खराब बात है। तो मतलब सब कुछ पहले के खान पीन में और आज के खान पीन में जो है बड़ा अंतर आ चुका है, क्योंकि अब हम केमिकल्स खा रहे हैं। मृदा की उर्वरता क्षीण होती जा रही है और हमारे प्राकृतिक पर्यावरण का विनाश होता जा रहा है। मृदा की उर्वरता जो फर्टिलिटी है, जो मृदा ज्यादा से ज्यादा उपजाऊ करती थी, अब वो धीरे धीरे कम होती जा रही है। एक्चुअल में हुआ क्या, जब हमने जो केमिकल्स है ना, केमिकल्स उसमें डाले तो एक बार तो क्या हो गया, उसने बहुत ज्यादा उत्पादन दे दिया, पर धीरे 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 उसने क्या कर दिया, हमारी जो मिट्टी है उसको खराब कर दिया। जैसे मैं आपको एक उदाहरण के तौर पे आपको बताता हूँ, जैसे आप मान लीजिए आप घोड़े पे चल रहे हैं, अब घोड़ा जैसे रुका आपने एक यूं जोर से उसकी डंडी की दी, वो वो फिर फास्ट भगा, फिर वो रुका, फिर आपने जोर से दिया, फिर वो फास्ट भगा। तो एक्चुअल में हुआ क्या, सच में वो घोड़े को उसको मजबूत मिल रहा नहीं, वो अंदर से कमजोर होता जा रहा है। उस समय तो वो भग गया पर फिर कमजोर होता जा रहा है। ऐसे ही हमने मिट्टी के साथ, हमारी जमीन के साथ कर दिया, हमने केमिकल्स का प्रयोग करा और ऐसा करा बच्चों कि हमारी जो जमीन की क्वालिटी है ना वो खराब होती जा रही है, अब वो उतना नहीं उगा पा रही। इसीलिए तो परम पूज्य सदगुरु जी ने जो मूवमेंट चलाया था सेव सोइल, उस पर बार बार में Learn And Share के प्लेटफॉर्म पर ध्यान दिलाया गया था कि बच्चों सेव सोइल, सेव सोइल, क्योंकि मिट्टी खराब हो गई ना सब कुछ खराब हो जाएगा। क्योंकि इसी मिट्टी से हमें सब कुछ मिला है, इसी मिट्टी में खाएंगे, पिएंगे, खेलेंगे, कूदेंगे और इसी मिट्टी में एक दिन मिल जाएंगे। तो जब हम लोगों को कुछ खाने को ही नहीं मिलेगा तो फिर क्या से जीवेंगे अपन लोग। तो मिट्टी को बचाना जरूरी है। जैविक कृषि के लाभ, अगर अब हम लोग बिना केमिकल वाली खेतीबाड़ी करते हैं तो उसके में क्या-क्या फायदे होंगे। जैविक कृषि महंगे आगातों, संकर बीजों, रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशकों के स्थान पर स्थानीय रूप से बने जैविक आगतों का प्रयोग पर निर्भर है। तो जो जैविक कृषि है ना, ये जो महंगे आगत है, अभी जो केमिकल फर्टिलाइजर खरीदते हैं, केमिकल जो कीटनाशक खरीदते हैं, तो उसमें सिंचाई की पानी की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है, ट्रैक्टरों की बहुत नई नई टेक्नोलॉजी की जरूरत होती है, खूब पैसा चाहिए उसमें। पर यहाँ पर जो अपने जैविक कृषि वाले हैं उसमें कोई ज़्यादा अधिक पैसा नहीं चाहिए। जो जैविक आघात है, जो पहले के समय में जो इनपुट डाले जा रहे थे, जैसे गाय का गोबर हो गया, नीम के पानी का पत्ता हो, पत्तों का पानी हो गया, इन चीज़ों का हम प्रयोग कर सकते हैं, आसानी से अपन लोगों को उपलब्ध हो जाएंगे। तो पहली बात तो अपन कह सकते हैं कि ये क्या है, सस्ती होगी। यह आगात सस्ते रहते हैं और इसी कारण इन पर निवेश से प्रतिफल अधिक मिलता है। तो जब अपना खर्चा कम लग रहा है तो सामान उतना उगेगा तो फायदा भी तो होगा ही अपन को, अपन को प्रॉफिट तो होगा ही। विश्व बाजारों में जैविक कृषि उत्पादों की बढ़ती हुई मांग के कारण इनके निर्यात से भी अच्छी आय हो सकती है। तो विश्व बाजारों में क्या हो रहा है, जैविक कृषि जो उत्पाद है उनकी मांग बढ़ रही है, लगातार उनकी मांग बढ़ रही है और इसके कारण अगर भारत इनको निर्यात करता है तो इससे भारत के किसानों की और भारत की अच्छी आय हो सकती है। जैविक विधि से उत्पादित भोज्य पदार्थों में पोषक तत्व भी अधिक होते हैं। अब जैविक विधि से जो भी हमने पदार्थ उगाए, जो भी खाने वाले पदार्थ हमने उगाए हैं, वो सारे के सारे कैसे होंगे, पौष्टिक होंगे, पोषक तत्व उनमें ज़्यादा होंगे। जब ज़्यादा पौष्टिक होंगे तो लोगों का जो शरीर है वो ज़्यादा हेल्दी रहेगा, ज़्यादा हेल्दी रहेगा तो मानव पूंजी बनेगा। क्योंकि हम मानते हैं ना कि मानव पूंजी में क्या चाहिए, शिक्षा और स्वास्थ्य। तो शरीर स्वस्थ होना सबसे पहली जरूरत शर्त है हमारी।
चूंकि जैविक कृषि में श्रम आगतों का प्रयोग परंपरागत कृषि की अपेक्षा अधिक होता है, अतः भारत जैसे देश में अधिक आकर्षक होगा। तो जैविक कृषि जो है ना, जैविक कृषि में क्या होता है, श्रम की ज्यादा जरूरत होती है, ज्यादा लोगों की आवश्यकता होती है। तो अब ये क्या है, भारत में खूब श्रम है तो अधिक आकर्षक होगा। अंततः ये उत्पाद विषाक्त रसायनों से मुक्त तथा पर्यावरण की दृष्टि से धारणीय विधियों द्वारा उत्पादित होंगे। सबसे अच्छी बात यह है कि इनमें जो विष वाले जो रसायन है, जो केमिकल वाले रसायन है ना, इनसे मुक्त होगा। ये जब ये नहीं होंगे इसमें तो पर्यावरण की दृष्टि से भी अच्छा होगा, लोगों के शरीर स्वास्थ्य के हिसाब से भी दृष्टि से बढ़िया होगा। और जब पर्यावरण हमारा खराब नहीं होगा तो ये धारणीय है, ये सतत है, हमारा पर्यावरण लगातार चलता रहेगा। और अगर पर्यावरण सुरक्षित है तो फिर अपन लोग तो सुरक्षित हैं ही, अपन तो सेफ है ही। जैविक कृषि संवर्धन के लिए उपयुक्त नीतियों के अभाव के साथ साथ उनके विपणन की समस्या पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। अब अगर जैविक कृषि को हम बढ़ावा दे रहे हैं तो उसमें कुछ उपयुक्त नीतियों की भी कमी है। सरकार को ऐसी नीतियां बनानी चाहिए जिससे ऑर्गेनिक फार्मिंग या जैविक कृषि को क्या है, ज़्यादा बढ़ावा मिले और विपणन की जो समस्या है उसको भी दूर करने पर सरकार को ध्यान देना चाहिए। ये समस्या इस विधि को प्रोत्साहन देने में बाधक है। मतलब अब क्या होता है कि कुछ समस्याएं आती हैं, अब जब वो समस्याएं आती हैं तो लोग देखते हैं यार बड़ी है समस्या है, छोड़ो, कौन इनको अपनाएगा। पहली बात तो क्या है, जैसे इससे क्या उत्पादन कम होगा बेटा, जो केमिकल वाली चीज़ें ना वो ज़्यादा उत्पादन कर रही है। मैं आपको एक उदाहरण के तौर पर बता रहा हूँ, जहाँ पर पहले 1300 किलो गेहूं उग रहा था, इन एच why we seeds का केमिकल फर्टिलाइजर का प्रयोग करने से 3200 किलो गेहूं उगा है। मतलब कहीं ना कहीं क्या हुआ, डबल से भी ज़्यादा उत्पादन हुआ है, तो उपज जो है वो ज़्यादा हुई है। तो अब लोग क्या है ये सोचते हैं कि अगर जैविक कृषि करेंगे तो उपज कम होगी, उपज कम होगी तो प्रॉफिट कम होगा, तो इसलिए क्या है ज़्यादा वो करो। तो जैसे भी कोई भी अगर समस्या आ रही है उस समस्या को दूर करना चाहिए, क्योंकि ये समस्या है जैविक कृषि करने वाले लोगों के लिए एक बाधा है। वो मानते नहीं, नहीं सब जैविक कृषि छोड़ो, अपने जो अभी तक कर रहे हैं केमिकल वालों से वही करते रहो। ये देखा गया है कि प्रारंभिक वर्षों में जैविक कृषि की उत्पादकता रासायनिक कृषि से कम रहती है। <laughs> मतलब जैविक कृषि जितना उत्पादन करता है वो कम करता है एज कंपेरिजन टू किसके, रासायनिक कृषि के। ठीक है, केमिकल वाली जो कृषि हो रही है उसकी तुलना में कम करता है। यही नहीं, जैविक उत्पादों के रासायनिक उत्पादों की अपेक्षा शीघ्र खराब होने की भी संभावना होती है, और जो जैविक उत्पाद है वो क्या है, शीघ्र खराब होने की भी क्या होती है संभावना होती है, जल्दी खराब होने की भी संभावना होती है। तो इसलिए भी किसान सोचता है कि भैया जो जैविक उत्पाद उसको छोड़िए और अपन तो जो रासायनिक कृषि है, केमिकल वाला जो एग्रीकल्चर का प्रोसीजर है उसी को ही अपना लेते हैं। बेमौसमी फसलों का जैविक कृषि में उत्पादन बहुत सीमित होता है। तो जो बेमौसमी फसलें होती हैं, ठीक है ना, उनका जैविक कृषि में उत्पादन बहुत सीमित होता है, पॉसिबल नहीं होता। तो ये कुछ समस्याएं जैविक कृषि के सामने है, इन समस्या को दूर करते हैं तो जैविक कृषि में अच्छा खासा उत्पादन हो सकता है। एक बात और ध्यान रखिएगा कि कुछ चीज़ें बॉक्सेज में दे रखी है, जैसे सांसदों के द्वारा गाँवों को गोद लेना है, एक तमिलनाडु की स्टोरी दे रखी है, एक बैंक की स्टोरी दे रखी है। आप ये चाहे तो आप नज़र में से निकाल लीजिएगा बुक में से, बाकी जो डिटेल्ड लेक्चर्स हैं उसमें तो मैंने कवर करा है। One Shot एक्चुअल में होता ही इसलिए जो मेन टॉपिक्स हैं उन पर फोकस डाला जाए और आपका एक फास्ट फॉरवर्ड जो रिवीजन है वो करा दिया जाए, जो कि अपन ने करा दिया है। ओके, इसी के साथ आज का जो One Shot है वो पूरा कंप्लीट होता है। ये आप लोगों के लिए कोर्सेज है कक्षा 11 अर्थशास्त्र, राजनीति विज्ञान और भूगोल। और इन कोर्सेज में आपको doubt solving group, hand written notes, classes की One Shot की जो पीडीएफ है वो मिलेंगी, ऑब्जेक्टिव टेस्ट होंगे और ऐसी जो सुविधा है वो आप लोगों को इन पर मिलने वाली है। आप चाहिए तो इन दो नंबर पर टीम को कॉल कर सकते हैं और कोर्स प्राप्त कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ नाम मात्र फीस में। और ये जो आपको कोर्सेज मिलेंगे ये मिलेंगे आपको आपकी अपनी learn and share arts की एप्लीकेशन पे, जिसका Link मैंने डिस्क्रिप्शन में डलवा रखा है। और आपको आज का लेक्चर कैसा लगा, आज का One Shot कैसा लगा ये भी जरूर बताइएगा, और कौन लास्ट तक टिका रहा ये भी बताइएगा, और अगला One Shot कौन से चैप्टर का चाहिए वो भी बताइएगा। और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का Link दे रखा है उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे आपको सभी जानकारियाँ मिलती रहे और आप आखिरी तक मेरे साथ रहे। उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आगे के One Shot में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।